Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Economy के current affairs के रिवीजन का ये हमारा बारहवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम अगस्त महीने के Economy के current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल
Mahila Kisan Sashaktikaran Pariyojana के बारे में है। सरकार ने अभी ये कहा कि जो भी department of agriculture and farmers welfare के द्वारा स्कीम्स चलाई जा रही हैं, जो भी उसमें खर्चा हो रहा है, उसका 30% एक्सपेंडिचर हम इस तरीके से कर रहे हैं कि जो महिलाएं एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व हैं हम उन्हें मेन स्ट्रीम एग्रीकल्चर में लेकर आएं। तो ये जो महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना थी इसे 2011 में लॉन्च किया गया था। ये सब कंपोनेंट है दीनदयाल अंत्योदय योजना एनआरएलएम का, national rural livelihood mission. Present status जो महिलाओं का है एग्रीकल्चर में उसे इन्हेंस करना है, उन्हें एम्पावर करके मेन स्ट्रीम में लाना है। एमकेएसपी ये एक महिला को एक किसान के रूप में रिकॉग्नाइज करता है और उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग का प्रयास करता है ताकि वो ऐसा एग्रीकल्चर कर सकें जो इकोलॉजिकली भी बेनिफिशियल हो। ये कहा गया है कि जो फंडिंग सपोर्ट सरकार की ओर से दिया जा रहा है ऐसी स्कीम में, that is 60%, बाकी 40% राज्यों को देना होगा। ऑब्वियसली जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स होंगे उनमें 90% होगा। जो एमकेएसपी का फोकस होगा वो यही होगा कि जो स्मॉल होल्डर्स हैं, मतलब जिनके पास कम जमीन है, हम उन्हें चूज करके उनको ऐसी एग्रीकल्चर एक्टिविटीज में ट्रेन करें जो इकोलॉजी के हिसाब से भी सही हो और वो उसका फायदा उठा सकें। इस स्कीम को इंप्लीमेंट किया जा रहा है department of agriculture and farmers welfare के द्वारा, जो ministry of agriculture and farmers welfare के तहत काम करता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ई रुपी के बारे में है। इंडियन गवर्नमेंट लॉन्च करने जा रही है electronic voucher based digital payment system. नाम दिया गया है ई रुपी। ये इंडिया का electronic voucher based digital payment system होगा जो पर्सन स्पेसिफिक और पर्पज स्पेसिफिक होगा। अब ये है क्या, आसान भाषा में समझना जरूरी है। सरकार वेलफेयर स्कीम्स के माध्यम से जो उनके नागरिक हैं उनको कई तरीके के सपोर्ट देना चाहती है। जैसे कि वो चाहते हैं कि वो आपको मुफ्त में खाना दे दें या फिर वो आपको कोई मेडिसिन की किट दे दें। इन that case अगर वो सीधे सीधे पैसा देते हैं, जैसे अच्छा तो यही होता है कि सीधा आपके अकाउंट में पैसे दे दिए जाएं। अब इसमें दो कंडीशन बनती हैं। हो सकता है कुछ ऐसे लोग हों जिनके पास अकाउंट हो ही ना, और हो सकता है कुछ ऐसे लोग हों जिनके अकाउंट में पैसा आ जाने के बाद वो उसे मिसयूज करें। अगर उन्हें खाने के लिए वाउचर दिया गया है तो वो उसका खाना ना खरीद के वाइन खरीद लें, दारू खरीद लें और पैसे को मिसयूज कर दें। इन that case एक अल्टरनेटिव हो सकता है ये ई रुपी, जिसमें आपके मोबाइल पर आएगा एक क्यूआर कोड। आपके अकाउंट में पैसे नहीं आएंगे, मोबाइल पे क्यूआर कोड आएगा। अब आपके पास अकाउंट हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास मल्टीमीडिया सेट नहीं है तो आपके मोबाइल पर आ जाएगा एक मैसेज।
सिंपली एग्जाम्पल लेते हैं कि सरकार चाहती है कि ऐसे लोग जिनको टीबी की प्रॉब्लम है उन्हें उसकी मेडिसिन की एक किट दी जाए। तो ट्यूबरकुलोसिस के जो पेशेंट्स हैं उन्हें आइडेंटिफाई करके उनके मोबाइल पर एक क्यूआर कोड दे दिया जाएगा या मोबाइल में एक मैसेज भेज दिया जाएगा। अब कुछ डेजिग्नेटेड शॉप्स होंगी जो ट्यूबरकुलोसिस की मेडिसिन की किट प्रोवाइड करवाती हैं। उस व्यक्ति को दुकान पर जाना है और उन्हें वो क्यूआर कोड या मैसेज दिखा देना है। अब वो दुकानदार उसे स्कैन करेगा। स्कैन करने के बाद आपके मोबाइल पर आ जाएगा एक ओटीपी जो आप दुकानदार को बता देंगे। उसके बाद वो आपको वो टीबी की किट दे देगा। इन that case आप उस क्यूआर कोड या मैसेज का इस्तेमाल किसी भी और तरीके से नहीं कर सकते। देखिए, इसके बाद इस चीज के मिसयूज होने के चांसेस सिर्फ इतने बनते हैं कि कोई व्यक्ति अपना क्यूआर कोड दुकानदार को स्कैन करवाए और दवा की बजाय पैसे ले ले। हजार रुपए की वो किट है तो वो दुकानदार से सात सौ रुपए ले ले। अब अगर कोई इतना करने पर उतर आएगा ना, फिर तो इसका एक ही ऑप्शन बचता है कि सरकार कुछ हेल्थ एक्सपर्ट्स को भेज के उसके मुंह में जबरदस्ती दवा ठूस के और पानी डाल दे। अब इतना तो कोई कर नहीं सकता, फिर भी ये काफी अच्छा विकल्प है। इसे डेवलप किया गया है National Payment Corporation of India के द्वारा, Department of Financial Services, Ministry of Health and Family Welfare और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी। इन सभी लोगों ने मिलकर इसे डेवलप किया है। वर्किंग यही है, मोबाइल फोन में या तो एसएमएस स्ट्रिंग आएगी या क्यूआर कोड आएगा। ये ई वाउचर की तरह वर्क करेगा जो कुछ स्पेसिफिक सेंटर्स पर ही एक्सेप्ट किया जाएगा। इसके लिए किसी credit card, debit card, mobile app, internet banking किसी की आवश्यकता नहीं है। तो कुल मिला के जो ई रूपी है वो सर्विसेज को स्पॉन्सर करने वाली एंटिटी को बेनिफिशियरी से जोड़ देगा बिना किसी फिजिकल इंटरफेस के। स्पॉन्सर कोई भी हो सकता है, सरकार भी हो सकती है, कोई प्राइवेट एंटिटी भी हो सकती है। इस सिस्टम को एनपीसीआई के द्वारा ही बनाया गया है उनके यूपीआई प्लेटफॉर्म पर। जो स्पॉन्सर्ड बैंक्स होंगे, जो बोर्डेड बैंक्स होंगे, वो भी इसका हिस्सा होंगे। लाइक सरकार किसी से तो पैसा दिलवाएगी ना उस दुकानदार को जिसको आप स्कैन करवा रहे हो क्यूआर कोड। कोई कॉर्पोरेट या गवर्नमेंट एजेंसी इसका इस्तेमाल कर सकती है पार्टनर बैंक के साथ मिलकर। मान लीजिए कोई कंपनी है, वो चाहती है कि लोगों को फूड वाउचर्स दे अपनी social corporate social responsibility programme के तहत, तो वो भी लोगों के जो भी नीडी लोग हैं उनके मोबाइल पे क्यूआर कोड या फिर मैसेज स्ट्रिंग भेज सकते हैं। जो बेनिफिशियरी होंगे उन्हें उनके मोबाइल नंबर से आइडेंटिफाई किया जाएगा और वाउचर उस व्यक्ति के नाम से उसे पहुंचा दिया जाएगा। ये लीक प्रूफ डिलीवरी है वेलफेयर सर्विसेज की। प्राइवेट सेक्टर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत।
हमारा next article the limited liability partnership amendment bill 2021 के बारे में है। अमेंडमेंट बिल है, मतलब कोई ओरिजिनल एक्ट भी रहा होगा ना। लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट है 2008 का, उसमें परिवर्तन किया जा रहा है। इस संबंध में बिल राज्यसभा में गया। इंपॉर्टेंट है, जानते हैं। इसके पहले कि हम कुछ और जानें, आपको समझना होगा कि लिमिटेड लायबिलिटी का क्या मतलब होता है। कई बार एक फर्म एक से ज्यादा लोग मिलकर तैयार करते हैं, उसमें वो पार्टनर्स होते हैं। पार्टनर्स को लेकर कई तरीके की दिक्कतें होती हैं। एक प्रॉब्लम तो ये होती है कि मान लीजिए अनफॉर्चुनेटली जो फर्म है, कंपनी है, वो दिवालिया घोषित हो जाए, इंसॉल्वेंट हो जाए, बैंकरप्ट हो जाए, तो अगर वो कंपनी लिमिटेड है या जो पार्टनर्स हैं उनकी लायबिलिटी लिमिटेड, लायबिलिटी का क्या मतलब होता है? आर्थिक जिम्मेदारी, इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो ये लायबिलिटी का मतलब होता है। तो अगर कंपनी बैंकरप्ट हो गई
बैंक ने कई सारा लोन दिया होता है कंपनीज को, तो जब वो रिकवरी करने जाएंगे तो जो कंपनी का एसेट है केवल उसी को बेचकर वो अपना पैसा रिकवर कर सकते हैं। जो पार्टनर है, जो ओनर है, उसका घर, मकान या जमीन वो नहीं बेचने लग जाएंगे, क्योंकि लायबिलिटी केवल कंपनी तक लिमिटेड है, पर्सनल प्रॉपर्टी तक आप नहीं जा सकते। तो ये होता है लिमिटेड लायबिलिटी का मतलब। इसका एक मतलब और है, कई बार एक फर्म में एक से ज्यादा पार्टनर होते हैं। अब एक पार्टनर ने कोई गड़बड़ी कर दी, कोई ऑफेंस कर दिया, जो ऑफेंस कंपनी का है, अब इस लिहाज से तो जितने भी पार्टनर्स हैं सब उसके लिए जिम्मेदार हो गए, लेकिन सबको सजा देना तो गलत है ना। तो लिमिटेड लायबिलिटी इंश्योर करता है कि अगर आपके पार्टनर ने कोई गलती की है और यह साबित होता है कि गलती उसकी है, ऑल्दो वो ओवरऑल कंपनी की गलती बन जाती है, लेकिन बाकी के पार्टनर्स पनिश नहीं किए जाएंगे। तो ये इसका मतलब हुआ। एलएलपी भी एक कॉर्पोरेट बॉडी या लीगल एंटिटी ही होती है, लेकिन इसमें एक पार्टनर दूसरे पार्टनर की गलती के लिए या नेग्लिजेंस के लिए, मिसकंडक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। और अगर कोई दिक्कत होती है तो पर्सनल एसेट बेचा नहीं जा सकता जो इन क्रेडिटर्स हैं उनके द्वारा अपना पैसा रिकवर करने के लिए। अब इस पूरे मामले में क्या है, देखिए जो प्रेजेंट में लॉ चल रहा है that is limited liability partnership act of 2008, इसमें 24 पीनल प्रोविजंस हैं, जिसमें से 21 कंपाउंडेबल ऑफेंस हैं और 3 नॉन कंपाउंडेबल हैं। कंपाउंडेबल का मतलब होता है कि बातचीत करके मामले को सुलझाया जा सकता है। नॉन कंपाउंडेबल का मतलब है कि सजा ही होगी, समझौता नहीं हो सकता। अब ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के आड़े आता है। इसके पहले एक कमेटी का गठन किया गया था, उन्होंने कहा कि आप इसमें से जो 12 कंपाउंडेबल ऑफेंसेस हैं उनको आप खत्म कर दो। इस बिल में उसी का प्रावधान किया जा रहा है कि जो 12 ऑफेंसेस हैं उनको खत्म कर दिया जाएगा। ये ऑफेंसेस बहुत पेटी होते थे, लाइक आपने अपना ऑफिस शिफ्ट कर दिया तो आपको बताना पड़ेगा, नहीं बताया तो ऑफेंस है। आपने अकाउंट मेंटेन नहीं किया तो ऑफेंस है। अगर आपके पार्टनर सारे के सारे किसी दूसरे देश में चले गए, नियम है कि एक को कम से कम इंडिया में रहना होगा तो ऑफेंस है। ऐसे ऑफेंसेस हैं, तो इनको अब खत्म किया गया है। यहां पर एक एडजुडिकेटिंग ऑफिसर को स्टैब्लिश करने की बात की गई है, अपॉइंट करने की बात की गई है, जो ये डिसाइड करेगा कि अगर कोई अपराध किया गया है तो पेनल्टी क्या देनी होगी। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो ये ऑफिसर अपॉइंट करेगी जिसकी पोस्ट रजिस्ट्रार की रैंक से नीचे नहीं होना चाहिए। एडजुडिकेटिंग ऑफिसर के ऑर्डर के अगेंस्ट में रीजनल डायरेक्टर के पास जाया जा सकता है। स्पेशल कोर्ट को भी बनाने का प्रावधान है कि अगर कंपनी ने कोई अपराध किया है तो ये स्पेशल कोर्ट स्पीडली उसे हैंडल करे। जो अपीलेट ट्रिब्यूनल है वहां पर अपील की जा सकती है। देखिए, मान लीजिए कि अगर एनसीएलटी ने कोई ऑर्डर दिया है तो national company law appellate tribunal में अपील होती है, ये नॉर्मल प्रोसेस है। बिल में यह कहा गया है कि अगर एनसीएलटी ने ऑर्डर देते वक्त सभी पार्टीज की सहमति ली थी तो आप जबरदस्ती अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास क्यों जाओगे? अगर कंसेंट से आया है तो फिर आप नहीं जाओगे, और अगर अपील की भी जानी है तो विद इन सिक्सटी डे करनी होगी, जो सर्टेन कंडीशंस में सिक्सटी डे एक्सटेंड की जा सकती है, उसके बाद नहीं। अकाउंटिंग के स्टैंडर्ड्स भी डिसाइड किए जाएंगे।
जो कि नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी के कंसल्टेशन के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि कैसे ऑडिटिंग वगैरह की जाएगी। बिल ये भी कहता है कि स्मॉल एलएलपीज का एम्बिट बढ़ाया जाए। पहले अगर कोई कंपनी और उसके पार्टनर्स ने 25 लाख का कंट्रीब्यूशन दिया है और टर्नओवर 40 लाख तक का है तो वो स्मॉल एलएलपी होता था। इसे बढ़ा के अब पार्टनर्स के कंट्रीब्यूशन को 5 करोड़ और कंपनी के टर्नओवर को 50 करोड़ कर दिया गया है। मतलब अब स्मॉल एलएलपी भी काफी बड़े होंगे। स्टार्टअप एलएलपी डिक्लेयर करने का भी प्रावधान है कि सरकार कुछ एलएलपीज को स्टार्टअप एलएलपी यानी कि limited liability partnership firm declare कर सकती है। बाकी लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप का क्या मतलब होता है ये तो मैंने आपको बता ही दिया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पहचान इनिशिएटिव के बारे में है। हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने इन्फॉर्म किया कि टोटल 26.79 लाख आर्टिशियंस ने खुद को पहचान इनिशिएटिव के तहत रजिस्टर करवाया है। नाम से स्पष्ट है, इसमें आर्टिशियंस को पहचान दी जाएगी क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल का इनिशिएटिव है। 2016 में इसे लॉन्च किया गया था। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल एक इनिशिएटिव के तौर पे आइडेंटिटी कार्ड प्रोवाइड करवाती है, जिसे आर्टिशियंस के आधार कार्ड के साथ लिंक करके नेशनल डेटाबेस में जोड़ दिया जाता है। पहचान कार्ड एक आईडी कार्ड की तरह काम करता है, जिसमें उनका आधार नंबर, बैंक अकाउंट वगैरह भी फीड कर दिया जाता है। अगर सरकार उन्हें कोई इंसेंटिव देना चाहती है तो वो डीबीटी के फॉर्म में उनके अकाउंट में दिया जा सकेगा। फर्दर उनके बारे में पूरी जानकारी होती है, name, address, Aadhaar card number, mobile number और वो कौन से क्राफ्ट प्रैक्टिस में इन्वॉल्व हैं। इसका फायदा ये होगा कि इसकी मदद से वो ईजी लोन ले सकते हैं और अगर सरकार उन्हें इंसेंटिवाइज करना चाहती है तो वो उन्हें टारगेट भी कर सकते हैं। आर्टिकल है that is about PM Daksh. हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट ने कोलैबोरेट किया एनईजीडी के साथ। एनईजीडी का मतलब है नेशनल ई Governance डिवीजन, और डेवलप किया पीएम दक्ष पोर्टल और एक मोबाइल ऐप। क्यों इसे डेवलप किया गया है? ताकि जो पीएम दक्ष स्कीम है स्किल डेवलपमेंट से रिलेटेड, हम इसे सभी टारगेट ग्रुप्स के लिए एक्सेसिबल बना सकें। अब ये स्कीम है क्या? इसका फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री दक्षता और कुशलता संपन्न हितग्राही। इस योजना को इंप्लीमेंट किया जा रहा है 2020-21 के लिए ministry of social justice and empowerment के द्वारा। It is a kind of national action plan, जहां पर हम Society के मार्जिनलाइज्ड सेक्शन को टारगेट कर रहे हैं, like S C, O B C, economically backward class, senior citizen, denotified tribes, सफाई कर्मचारी, जिसमें आप वेस्ट पिकर्स को भी इंक्लूड कर सकते हैं, इसके अतिरिक्त महिलाएं, ये सभी इस पूरी स्कीम का हिस्सा होंगी। इसमें देखिए जो स्कीम है, हम सोशली, एजुकेशनली और इकोनॉमिकली जो मार्जिनलाइज सेक्शंस हैं Society के, उनको स्किल प्रोवाइड करवाने का प्लान कर रहे हैं ताकि उन्हें अच्छी जॉब मिल सके। इसमें ये यहाँ पर देखिए तीन महत्वपूर्ण बातें हैं। अपस्किलिंग करना, ऑलरेडी कोई स्किल है तो हम उसे और बेहतर करें, अगर बहुत लंबे समय से काम छूटा हुआ है तो रीस्किलिंग की जाए। शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाए जाएंगे और इंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम भी चलाया जाएगा, जिसमें ट्रेन किया जाएगा इंटरप्रेन्योरशिप के लिए।
कई सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स इसमें चलाए जाएंगे वेरियस इंस्टीट्यूट के द्वारा। ये गवर्नमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी हो सकते हैं और सेक्टर स्किल काउंसिल्स भी हो सकती हैं जिनको ministry of skill development and entrepreneurship constitute करता है। हमने अभी तक जितने भी टारगेटेड ग्रुप्स की बात की, एससी, ओबीसी, ईबीसी, वुमेन, सफाई कर्मचारी, ये सभी लोग सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए कुछ एंटिटीज से कंसेशनल इंटरेस्ट रेट पर लोन ले सकते हैं। वो एंटिटीज होंगी national scheduled caste finance and development corporation, national backward classes finance and development corporation और नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंस एंड डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। हमारा next article national innovations in climate resilient agriculture के बारे में है। राज्यसभा में अभी union minister of agriculture and farmers welfare ने इन्फॉर्म किया निकरा के बारे में। निकरा एक्चुअली में नेटवर्क प्रोजेक्ट है जिसे 2011 के फरवरी में लॉन्च किया गया था आईसीएआर के द्वारा, Indian council of agriculture research के द्वारा। प्रोजेक्ट का उद्देश्य यह था कि जो तेजी से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, हमें अपनी एग्रीकल्चर को उस हिसाब से मोल्ड करना होगा, नहीं तो हम फूड क्राइसिस फेस कर सकते हैं। इसीलिए इसमें रिसर्च एडाप्टेशन के ऊपर फोकस किया जाता है ताकि हम ऐसी क्रॉप्स डेवलप कर सकें, लाइव स्टॉक डेवलप कर सकें, फिशरीज पे काम कर सकें जो चेंजिंग क्लाइमेट चेंज को या जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसे मैनेज कर सकें। अब क्लाइमेट चेंज ही हो रहा है तो क्या चेंजिंग। निकरा की बात करें तो इसमें सबसे पहले तो हम रेजिलियंस पे फोकस करते हैं। इंडियन एग्रीकल्चर में हम क्रॉप्स, लाइव स्टॉक और फिशरीज को कवर करते हैं जो क्लाइमेट की वल्नरेबिलिटी को या फिर वेरिएबिलिटी को हैंडल कर सके। हमें इस प्रकार से डेवलपमेंट्स करने हैं कि हम प्रोडक्शन को बेहतर कर सकें और टेक्नोलॉजीज के इंटरवेंशंस के माध्यम से रिस्क को रिड्यूस कर सकें। हमें स्पेसिफिक टेक्नोलॉजीज को डेमोन्स्ट्रेट करना है फार्मर्स के फील्ड में ताकि हम क्लाइमेट रिस्क से उबर सकें। कैपेसिटी बिल्डिंग भी करनी है जो फार्मर्स हैं ताकि वो क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व रह सकें, जिसके लिए हमें वेरियस रिसर्च एंड एप्लीकेशंस की आवश्यकता पड़ेगी। आर्टिकल NMEOOP के बारे में है। इसका सबसे पहले मैं आपको फुल फॉर्म बता देता हूं। इसका फुल फॉर्म है national edible oil mission oil palm, मतलब पाम ऑयल पर इसका फोकस होगा। सिमिलरली देखिए अभी एक और स्कीम है सरकार की, that is प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। ये जो इनिशिएटिव है ये अभी न्यूज़ में रहा है because इसकी नाइन्थ इंस्टॉलमेंट अभी रिलीज की गई है। तो दोनों के बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले इस NMEOOP के बारे में बात कर लेते हैं। ये जो स्कीम है इसका उद्देश्य पाम ऑयल के प्रोडक्शन को इंसेंटिवाइज करना है, क्योंकि इसे हमें बहुत भारी मात्रा में इंपोर्ट करना पड़ता है। अगर हम इसका प्रोडक्शन इन्हेंस कर लेंगे तो इंपोर्ट के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंसी है वो थोड़ी कम हो जाएगी। इसमें उन फार्मर्स को जो पाम ऑयल का प्रोडक्शन करने में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं कैश इंसेंटिव दिया जाएगा। इस स्कीम के तहत जो ऑयल पाम फार्मर्स हैं उन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाया जाएगा।
उन्हें रेन्यूमरेशन मिलेगा जो कि प्राइस और वायबिलिटी फॉर्मूला के बेसिस पे होगा। प्राइस एंड वायबिलिटी फॉर्मूला का मतलब क्या है? जैसे मान लीजिए कि कोई भी जो ऑयल पाम फार्मर है वो जो कल्टीवेशन कर रहा है, सरकार मान लीजिए ये कहती है कि अगर आपने सौ रुपए इनपुट लगाया है तो आपको कम से कम दो सौ रुपए का बेनिफिट होना चाहिए, लेकिन जो आपको बेनिफिट आ रहा है that is just one fifty rupees, तो सरकार फिफ्टी रुपीज आपको जो वायबिलिटी गैप आ रहा है वो दे देगी। इससे वो इंसेंटिवाइज होंगे कल्टीवेशन के लिए। स्पेशल एम्फेसिस यहां पर होगा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में और अंडमान निकोबार आइलैंड में, because वहां का जो वेदर है वो पाम ऑयल फार्मर्स के लिए या ऑयल पाम फार्मर्स के लिए सूटेबल है। पाम ऑयल की बात करें तो ये दुनिया का सबसे ज्यादा कंज्यूम किया जाने वाला वेजिटेबल ऑयल है। इसका इस्तेमाल ना केवल वेजिटेबल ऑयल के रूप में होता है, रैदर इसका इस्तेमाल डिटर्जेंट्स, प्लास्टिक, कॉस्मेटिक और बायोफ्यूल बनाने में भी किया जाता है। इंडिया, चाइना और यूरोपियन यूनियन टॉप कंज्यूमर्स में आते हैं और इंडिया बड़ी भारी मात्रा में साउथ ईस्ट एशिया की जो कंट्रीज हैं उनसे पाम ऑयल इंपोर्ट करता है। पीएम किसान के बारे में बात करें तो इसमें देखिए छह हजार रुपए पर ईयर तीन इक्वल इंस्टॉलमेंट में फार्मर्स के खाते में सीधे डाले जाते हैं, बिना इस बात की परवाह किए कि उनके पास जमीन कितनी है। 2019 के फरवरी में इसे लॉन्च किया गया था। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। इसका मतलब यह है कि 100% फंडिंग सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से की जाएगी, राज्यों को कुछ भी नहीं देना होगा। कोई पूछ भी रहा था कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में अंतर क्या होता है, तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम में सारा खर्च सेंट्रल गवर्नमेंट वहन करती है, जबकि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में कुछ हिस्सा राज्यों को भी वहन करना होता है। वो अलग-अलग राज्यों के लिए अलग-अलग होता है। जो मैदानी इलाकों वाले राज्य हैं वहां पर उन्हें 40% शेयर बियर करना होता है, पहाड़ी इलाकों वाले जो राज्य हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, उन्हें 10% बियर करना होता है। ये डिवीजन होता है, बट कुछ हिस्सा उनको भी देना होगा। इसे इंप्लीमेंट किया जा रहा है ministry of agriculture and farmers welfare के द्वारा। यहां पर कैसे पता चलेगा कि किसको ये पैसा देना है और नहीं देना है? बेनिफिशियरी आइडेंटिफिकेशन का काम पूरी तरीके से स्टेट्स एंड यूटीज का होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट बस पैसे दे देगी। देखिए, फार्मर्स से रिलेटेड जो स्कीम्स होती हैं उन पर यूपीएससी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड रहती है और प्रश्न भी पूछती है। देखिए, ऐसी ही एक स्कीम पर प्रश्न पूछा गया है यूपीएससी के द्वारा Prelims 2017 में। ये क्वेश्चन है नैम के ऊपर, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट स्कीम। दो स्टेटमेंट हैं। पहला ये है कि ये pan India electronic trading portal है जो कि एग्रीकल्चर कमोडिटीज से रिलेटेड है। दूसरा ये है कि फार्मर्स को इसके जरिए नेशन वाइड मार्केट की एक्सेस मिलेगी, जहां पर वो अपनी फसलों के क्वालिटी के मुताबिक दाम अवेल कर पाएंगे। आप बताइए कौन सा सही है कौन सा गलत है। अगर आपने अपना जवाब सोच लिया है तो मैं बता देता हूं कि ये दो के दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सीखो और कमाओ स्कीम के बारे में है। Union minister for minority affairs ने राज्यसभा को इस स्कीम के बारे में जानकारी दी। क्या है ये? ये scheme ministry of minority affairs he implement करती है। टारगेट किया जाता है 14 से 35 वर्ष के आयु के लोगों को। क्यों? ताकि उन्हें स्किल दी जा सके।
ऐसी स्किल जिसके जरिए वो एम्प्लॉयमेंट पा सकें, उनके लिए ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हों। जो एग्जिस्टिंग वर्कर हैं उन्हें भी और ज़्यादा स्किल किया जाता है। जो स्कूल ड्रॉप आउट्स हैं, माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, उन्हें भी स्किल करने की कोशिश की जाती है। इसे इंप्लीमेंट किया जाता है प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन एजेंसी के माध्यम से, जिसमें कई सारे एक्सपर्ट्स होते हैं। फीचर्स ये हैं कि जो भी लोग इसमें ट्रेनिंग अवेल करते हैं, कोशिश की जाती है कि उनमें मिनिमम 75% लोगों को प्लेसमेंट दिया जाए, मतलब कि जॉब दी जाए, और कम से कम 50% लोगों को ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में जॉब मिले। एक बार प्लेसमेंट हो जाए उसके बाद भी 2000 रुपए पर मंथ मिलते हैं 2 महीने के लिए, ताकि प्लेसमेंट के बाद असिस्टेंस मिल जाए और आप अच्छी तरीके से जो जॉब वाली लाइफ है उसमें सेटल डाउन हो जाए। कई और स्कीम्स हैं जो माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं। पहला है नया सवेरा स्कीम। इसमें फ्री कोचिंग दी जाती है जो भी माइनॉरिटी कम्युनिटी के बच्चे होते हैं उन्हें, ताकि वो टेक्निकल और मेडिकल प्रोफेशनल कोर्सेज में एडमिशन ले सकें कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को क्लियर करके। दूसरा है पढ़ो परदेश स्कीम। नाम से स्पष्ट है, माइनॉरिटी कम्युनिटी के बच्चे विदेश में पढ़ें। इसके लिए वो जो एजुकेशनल लोन ले रहे हैं उसकी जो, उसका जो ब्याज देना पड़ता है, इंटरेस्ट, उसमें उन्हें सब्सिडी मिल जाती है। तीसरा है नई उड़ान स्कीम। इसमें अगर कोई माइनॉरिटी कम्युनिटी का बच्चा यूपीएससी, स्टेट पीएससी या एसएससी का Prelims क्लियर करता है तो उसे सपोर्ट दिया जाता है ताकि वो मेंस और इंटरव्यू की अच्छी तैयारी कर सके। चौथा है नई रोशनी स्कीम। इसमें माइनॉरिटी कम्युनिटी की जो वुमेन होती हैं उनके अंदर लीडरशिप डेवलपमेंट के लिए काम किया जाता है। छठी स्कीम है नई मंजिल स्कीम। इसमें जो स्कूल ड्रॉप आउट्स हैं उन्हें फॉर्मल स्कूल एजुकेशन में लाया जाता है और जो स्कूल ड्रॉप आउट्स हैं उनमें स्किलिंग भी की जाती है। नेक्स्ट है हमारी धरोहर। यहाँ पर जो माइनॉरिटी कम्युनिटी का रिच हेरिटेज है उसे प्रिजर्व करने की कोशिश की जाती है। ये सभी स्कीम्स माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करती है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल उज्ज्वला 2.0 स्कीम के बारे में है। आप इसे 2.0 स्कीम कह लीजिए। प्राइम मिनिस्टर ने अभी इस स्कीम को लॉन्च किया है महोबा उत्तर प्रदेश से। एलपीजी कनेक्शन से जुड़ा हुआ है। आपको पता होगा ये इसका दूसरा वर्जन है, मतलब इसके पहले ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुका था। Ministry of petroleum and natural gas ने इसे 2018 में लॉन्च किया था। काम बिल्कुल सिंपल था कि हमें महिलाओं को एलपीजी गैस सिलेंडर देना है ताकि जो अनक्लीन कुकिंग फ्यूल है जैसे कि कंडे, उपले और लकड़ियां, इनके इस्तेमाल को बंद किया जा सके, क्योंकि इनसे कई तरीके की प्रॉब्लम्स और बीमारियां होती थी जो महिलाएं इस प्रकार से खाना पकाया करती थी। इनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी डिग्रेड होती थी। फीचर ये था कि जो महिलाएं बिलो पॉवर्टी लाइन हैं, सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस में जो जुड़ी हुई रही हैं, उन्हें हम डिपॉजिट फ्री एलपीजी कनेक्शन दें। इनिशियली टारगेट था 2019 में हमें 5 करोड़ एलपीजी कनेक्शंस देने हैं। बाद में इस टारगेट को बढ़ा के 8 करोड़ किया गया, उसे भी हमने मीट कर लिया था अगस्त 2019 में।
प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0 जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं, यूनियन बजट जब 2021-22 का आया था उसमें सरकार ने कहा था कि हम 1 करोड़ और एलपीजी कनेक्शन देंगे और इसी काम के लिए हमने उज्ज्वला 2.0 लॉन्च किया। लो इनकम फैमिलीज जो पहले कवर नहीं हो पाई थी उन 8 करोड़ में, उन्हें अब इंक्लूड किया जा रहा है। वही बात है, डिपॉजिट फ्री एलपीजी कनेक्शन और फर्स्ट रिफिल की भी बात की गई है। एक बार सिलेंडर खत्म होगा तो आपको फ्री में रिफिलिंग मिलेगी। जो माइग्रेंट्स हैं, जो अपने नेटिव प्लेस पे नहीं रह रहे हैं, उन्हें बस एक सेल्फ डिक्लेरेशन देना होगा कि मैं इस जगह से बिलोंग करता हूं, मुझे यहां पे गैस कनेक्शन दे दीजिए और उन्हें मिल जाएगा। सरकार ने काफी आसान बनाया है इस स्कीम को ताकि सभी लोग इसका लाभ उठा सकें। हमारा next article open network for digital commerce के बारे में है। शॉर्ट में आप इसे ओएनडीसी बोल सकते हैं। अभी union minister of commerce and industry ने एक मीटिंग को चेयर किया जिसमें इस मुद्दे पर बात हुई। देखिए, ओएनडीसी इनिशिएटिव है डीपीआईआईटी का, यानी कि department of department for promotion of industry and internal trade का। अब मामला क्या है, पहले हमारी इस पर चर्चा हुई है। वैसे काफी लंबे समय से फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और कई सारे जो डोमिनेटिंग ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म्स हैं उन पर कंप्लेंट्स आती रही है कि ये कुछ प्रोडक्ट्स को और एसोसिएटेड कंपनीज को चूज कर लेते हैं, उनके साथ कोलैब करके ये उनके प्रोडक्ट्स को ज्यादा प्रमोट करते हैं, हाइप करते हैं। इससे बाकी के जो सेलर्स हैं उनका प्रोडक्ट तो जो कस्टमर है उसको दिखता ही नहीं है। इससे दो नुकसान होते हैं, जो बाकी की कंपनीज हैं वो लॉस में जाती हैं, जो इतनी बड़ी नहीं कि इन प्लेटफॉर्म्स के साथ कोलैब कर सके। दूसरा, हमारी और आपकी चॉइस भी तो प्रभावित होती है ना। मे बी उनके पास बहुत अच्छा सामान है और इनकी तुलना में सस्ता है, लेकिन हमें वो दिखता ही नहीं, तो हम कंपेल होते हैं कि हम एक महंगा सामान खरीदें जो कि हो सकता है उससे कम क्वालिटी का हो, पॉसिबिलिटी है। तो हमारी चॉइस भी लिमिट होती है अगर ये एंटिटीज मोनोपोलाइज करती हैं ऑनलाइन शॉपिंग को तो, या फिर ऑनलाइन कॉमर्स को। तो पूरी दुनिया में ये अपने प्रकार का पहला इनिशिएटिव है जहां पर हम डिजिटल कॉमर्स को डेमोक्रेटाइज करने वाले हैं। अब हम एक ओपन नेटवर्क बनाएंगे, ये बिल्कुल यूपीआई की तरह होगा, लाइक आप इसका इस्तेमाल करके किसी भी तरीके का ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। बिल्कुल वैसे ही सभी प्रकार के जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स होंगे और जो कॉमर्स कमर्शियल एंटिटीज होंगी उन्हें खुद को ओएनडीसी के साथ एसोसिएट करना ही होगा। और एक बार वो ओएनडीसी के साथ एसोसिएट हो गए तो फिर कौन सा प्रोडक्ट्स किस तरीके से शो किया जाएगा, वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, इसमें किसी का कंट्रोल नहीं होगा। ये ओएनडीसी ओपन सोर्स के तहत रैंडमली करेगा। इससे जो भी सेलर्स होंगे या बायर्स होंगे उनके लिए सभी चीजें विजिबल और ट्रांजैक्ट होंगी बिल्कुल बिल्कुल ओपन नेटवर्क में इस प्लेटफॉर्म पे। फिर इसमें किसी भी प्रकार का मॉडिफिकेशन या चैनलाइजेशन नहीं किया जा सकेगा। ओएनडीसी एक प्रकार से ओपन नेटवर्क को प्रमोट करेगा। ओपन सोर्स्ड मेथोडोलॉजी है, ओपन स्पेसिफिकेशन है, ओपन प्रोटोकॉल है। कुल मिला के कोई स्पेसिफिक प्लेटफॉर्म, चाहे वो अमेजॉन हो, फ्लिपकार्ट हो, वो इसे अपने हिसाब से नहीं चला पाएंगे। ओएनडीसी का ये एक्सपेक्टेड है इसके बनने के बाद कि ये पूरे वैल्यू चेन को डिजिटाइज कर देगा, ऑपरेशन स्टैंडर्ड हो जाएंगे, सप्लायर्स का इंक्लूजन और बेहतर होगा, हम अच्छी इफिशियंसी अवेल कर पाएंगे और कंज्यूमर्स को भी बढ़िया चॉइस मिलेगी।
ओएनडीसी प्राइमरली फोकस करेगा कि देखिए इससे किसी की कॉन्फिडेंशियलिटी प्रभावित ना हो और डेटा प्राइवेसी भी बनी रहे। ये आईटी एक्ट ऑफ 2000 को फॉलो करेगा और जो पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल अभी प्रपोज्ड है, अगर वो कानून बन जाता है तो उसे भी इस प्लेटफॉर्म के द्वारा फॉलो किया जाएगा। इस संबंध में एक एडवाइजरी काउंसिल बनाई गई थी जुलाई में सेंटर के द्वारा, वो गाइड करेगी और मेंटोर करेगी कि किस प्रकार से इस पूरे प्लेटफॉर्म की डिजाइन तैयार की जाए और इसे कैसे इंप्लीमेंट किया जाए। तो इस संबंध में और जानकारी जल्दी ही हमारे सामने आ जाएगी।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गति शक्ति के बारे में है। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अभी एक अनाउंस किया है प्लान सेंटर के द्वारा जिसे रन किया जाएगा, that will be PM Gati Shakti master plan. ये एक नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर प्लान है। इसके तहत भारत में कई प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाएगा। It is kind of holistic infrastructure development. 100 lakh crore से ज्यादा का फंड इसमें इन्वेस्ट करने की बात कही जा रही है, जिससे लैक्स ऑफ यंगस्टर्स को जॉब मिलेगी। और संभावना ये भी बन रही है कि भविष्य में कुछ नए इकोनॉमिक जोन्स भी डेवलप किए जाएंगे इंफ्रा डेवलपमेंट के हिस्से के रूप में। इससे होगा ये कि इससे हमारी ग्लोबल प्रोफाइल बढ़ेगी, इंफ्रा बेहतर होगा तो लोकल मैन्युफैक्चरर्स ग्लोबल लेवल पे और बढ़िया कॉम्पिटिटिव बन पाएंगे। ऐसा ही एक similar plan last year announce किया गया था, जिसे कहा गया था नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। अब देखिए इसके नाम में एनआईपी में पाइपलाइन है, इसका मतलब ये नहीं है कि इसके तहत कोई पाइपलाइन बिछाई जाएगी, रेदर इसमें मल्टीपल काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर को बताने की, बनाने की बात की गई थी, like rail, road, port etcetera. ये इस प्रकार का पहला इनिशिएटिव था जिसमें हम वर्ल्ड क्लास इंफ्रा को डेवलप करने की बात कर रहे थे ताकि लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव कर सके। उद्देश्य ये था कि हम प्रोजेक्ट्स को अच्छे से तैयार करें, इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करें, जो कि 5 ट्रिलियन Economy बनने का जो हमारा प्लान है 2025 तक का, उसके लिए भी काफी जरूरी है। इसमें इकोनॉमिक और सोशल इंफ्रा दोनों ही प्रकार के इंफ्रा डेवलप किए जाने की बात की गई। सोशल इंफ्रा का मतलब होता है कि आप हेल्थ और एजुकेशन के लिए इंफ्रा डेवलप करें। इस संबंध में एक टास्क फोर्स भी बनाया गया था अतानु चक्रवर्ती की अध्यक्षता में, जिसने 2020 के मई में अपनी फाइनल रिपोर्ट फाइनेंस मिनिस्टर को सौंप दी थी।
फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स के बारे में है। आरबीआई ने अभी हाल ही में अपना पहला कंपोजिट फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स जारी किया है। इसके पहले कि हम आगे बढ़ें, आप फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब समझ लीजिए। फाइनेंशियल इंक्लूजन का सामान्य भाषा में मतलब ये होता है कि जो भी इंडिविजुअल्स हैं, यानी कि हम और आप, चाहे वो Society के किसी भी स्ट्रेटा में रहते हों, और जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको फाइनेंशियल सर्विसेज की इक्वल और इजी एक्सेस हो। फाइनेंशियल सर्विसेज में बैंकिंग की सर्विसेज आ जाएंगी, इंश्योरेंस की सर्विसेज आ जाएंगी और भी कई सारी सर्विसेज आ जाएंगी। सामान्य भाषा में कहूँ तो सभी लोगों के पास बैंक का अकाउंट हो, वो उसमें से ट्रांजेक्शन्स वगैरह कर सकते हो, और अगर वो इंश्योरेंस वगैरह लेना चाहते हो तो ले सकते हो, आसानी से ले सकते हो। अगर ये सभी के लिए उपलब्ध है तो हम कहेंगे कि फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़िया है, अगर नहीं है तो कहेंगे कि खराब है। तो ये तो मतलब हुआ फाइनेंशियल इंक्लूजन का। इस इंडेक्स को रिलीज किया है आरबीआई ने। उद्देश्य यही है कि पूरे भारत में फाइनेंशियल इंक्लूजन किस बेहतर तक या किस स्तर तक हुआ है, इसकी जानकारी इकट्ठा की जाए। इसमें देखिए
तीन ब्रॉड पैरामीटर्स हैं। पहला तो एक्सेस, किसकी एक्सेस? फाइनेंशियल सर्विसेज की एक्सेस, उसका वेटेज 35% है। यूसेज, फाइनेंशियल सर्विसेज का यूसेज 45% इसका वेटेज है। और क्वालिटी, फाइनेंशियल सर्विसेज जो दी जा रही है उनकी क्वालिटी कैसी है। तो जो कीवर्ड है फाइनेंशियल इंक्लूजन में, दैट इज फाइनेंशियल सर्विसेज। इसके अतिरिक्त देखिए इन सभी डायमेंशंस में कई सारे इंडिकेटर्स होंगे, 97 इंडिकेटर्स पर इवैल्यूएशन किया जाएगा। अब जो इवैल्यूएशन होगा उसके बेसिस पे बातें समझते हैं। इसमें एक बहुत ही यूनिक फीचर है, that is quality of financial inclusion. जो फाइनेंशियल इंक्लूजन हो रहा है, यानी कि जो फाइनेंशियल सर्विसेज दी जा रही हैं उनकी क्वालिटी कैसी है। इससे हमें ये पता चलेगा कि लोग फाइनेंशियल लिटरेसी रखते हैं कि नहीं, उनको वेरियस सर्विसेज के बारे में जानकारी है कि नहीं है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन कैसा है, कहीं इनइक्वलिटी तो नहीं है। मतलब आपको परसेंटेज में दिख रहा है कि हाँ 80% आबादी फाइनेंशियल इंक्लूजन अवेल कर चुकी है, लेकिन वो 80% जो अपर स्टेटा में है केवल वही है, लोअर स्टेटा में ये पेनिट्रेट हो ही नहीं पा रहा, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा। सर्विसेज की डेफिशिएंसी तो नहीं है कहीं, इन सभी चीजों को इवेलुएट किया जाएगा। जो स्कोर होगा वो 0 से 100 के बीच में दिया जाएगा। 0 का मतलब है कंप्लीट फाइनेंशियल एक्सक्लूजन, मतलब फाइनेंशियल सर्विसेज नहीं मिल रही। 100 मिल गया तो फाइनेंशियल इंक्लूजन कंप्लीट। इसे देखिए हर साल जुलाई में पब्लिश किया जाएगा, बेस ईयर कोई भी नहीं होगा। हाँ, इवेल्युएशन करने के लिए आपको कोई साल लेना है तो ले लीजिए, बाकी ऐसा कोई बेस ईयर इसका नहीं होगा। अभी क्या निकल के आया है, देखिए मार्च 2021 तक का डेटा कवर किया गया। ये पता चला कि वेरियस पैरामीटर्स पर फाइनेंशियल इंक्लूजन 53.9% है। ये पॉपुलेशन की बात मैं नहीं कर रहा हूं, उसका परसेंटेज नहीं देख रहे हैं हम, रेदर हम देख रहे हैं ये जो स्कोर है ये 53.9 आउट ऑफ 100, ये वेरियस पैरामीटर्स पे है। मतलब इसका अगर आप कंपैरिजन मार्च 2017 से करेंगे तब ये 43.4 आपको मिलेगा नंबर्स में। 46.1% के जो इंडाइसेस हैं या जो पैरामीटर्स हैं वो अभी भी फाइनेंशियली एक्सक्लूडेड हैं। ये हमें इस पूरे इवैल्यूएशन में पता चल रहा है। सरकार जबकि कई तरीके के इनिशिएटिव इस संबंध में ले रही है, फिर भी यहां पर देखिए 2015 में एक प्रश्न था, इंडेक्स पर है ये, इंडेक्स वगैरह पे यूपीएससी प्रश्न पूछती है, बहुत सारे पूछे गए हैं, लगभग हर साल ही वो एक पूछ लेते हैं, तो आप तैयार रखिए, कॉस्ट बेनिफिट निकलता है इसका। Consumer price index number for industrial worker यानी कि सीपीआई आईडब्ल्यू कौन निकालता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। सही जवाब है सी यानी कि लेबर ब्यूरो। हमारा next article international bullion exchange के बारे में है। देखिए इंडिया में बुलियन का मतलब क्या होता है? बुलियन का मतलब होता है फिजिकल गोल्ड और सिल्वर जो हाई प्योरिटी का हो। यूजुअली सोने और चांदी की जो सिल्लियां होती हैं या फिर सिक्के होते हैं, बार्स और कॉइन्स, उन्हें बुलियन कहा जाता है। इंडिया में गोल्ड और सिल्वर का काफी क्रेज है। इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है। समझिए प्राइस को कौन कंट्रोल कर सकता है? जिसके पास या तो डिमांड हो या सप्लाई हो। एज you can see कि इंडिया के पास डिमांड बहुत ज्यादा है बुलियन की, लेकिन हम प्राइस को कंट्रोल नहीं करते। इसका रीजन ये है बिकॉज हमारे पास कोई इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज है ही नहीं जहां पर बुलियन ट्रेडर्स खुद को रजिस्टर करके ट्रेडिंग कर सकें। पिछले साल इसीलिए हमने प्लान बनाया कि हम अपना खुद का इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज तैयार करेंगे, जो गांधीनगर है, गिफ्ट सिटी गुजरात में, वहां पर।
इसी उद्देश्य से अभी international financial services centre authority ने पायलट बेसिस पे चेक कर रहे हैं कि हम बढ़िया से कर पाएंगे कि नहीं, एक इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज रन करने का प्लान बना लिया है, जो 1 अक्टूबर 2021 से लाइव हो जाएगा, यानी कि ऑपरेशनल हो जाएगा। बुलियन का मतलब आपने समझा, बुलियन को कई बार लीगल टेंडर के रूप में भी स्वीकार कर लिया जाता है और लगभग हर जो रिजर्व बैंक होता है, सेंट्रल बैंक होता है, वो बुलियन को अपने पास रखता है रिजर्व के तौर पे। जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं वो इसमें पैसा वगैरह भी लगाते हैं। जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो बुलियन को खरीद लेते हैं डीलर्स से, जो किसी न किसी ग्लोबल बुलियन मार्केट में रजिस्टर्ड होते हैं। क्योंकि वो हमारे यहाँ रजिस्टर्ड नहीं है तो हमारा उसके वैल्यूएशन में कुछ खास रोल नहीं होता, बट अब होगा। अगर इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज हमारे यहाँ भी है तो ये गेटवे होगा बुलियन इंपोर्ट का इंडिया में। जो बुलियन इंपोर्ट होगा और जो डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए, उसे हम इस एक्सचेंज के माध्यम से चैनलाइज कर पाएंगे। इसे मैनेज किया जाएगा India international bullion holding IFSC के द्वारा, जिसे आप शॉर्ट में IIBH कह सकते हैं। ये गिफ्ट सिटी में है, गुजरात में। International financial service centre authority IFSCA की बात करें तो 27 अप्रैल 2020 को इसे स्टैब्लिश किया गया था, जिसके लिए एक कानून आया था international financial service centres authority act 2019। Gujarat की गांधीनगर में है, गिफ्ट सिटी में। ये एक यूनिफाइड अथॉरिटी है जो इंडिया में जो भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स हैं, फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, उन्हें रेगुलेट करता है। हमारा next article performance perform achieve and trade यानी कि पैट स्कीम के बारे में है। अभी मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने 57 लाख एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट जारी किए हैं 349 इंडस्ट्रियल यूनिट्स के लिए, क्योंकि उन्होंने जितना उनका एनर्जी टारगेट था उससे कम एनर्जी का इस्तेमाल किया। देखिए होता क्या है कि वेरियस इंडस्ट्रीज एनर्जी कंज्यूम करती हैं, उसका इस्तेमाल करती हैं, जिससे पोल्यूशन फैलता है। सरकार चाहती है कि आप कम एनर्जी यूज करें। अब हर इंडस्ट्री अलग अलग अमाउंट में एनर्जी यूज करती है, तो सबको बता दिया जाता है कि आपका ये टारगेट है, आप इससे ज्यादा मत यूज करिएगा, आपको इससे कम करना है। अगर कोई इंडस्ट्री, मान लीजिए उन्हें कहा गया कि आप 50 यूनिट से ज्यादा एनर्जी कंज्यूम नहीं करेंगे, उन्होंने केवल 40 यूनिट ही कंज्यूम करी अपने ऑपरेशन में, सबका टारगेट अलग अलग होता है, तो उनको 10 यूनिट एनर्जी सेव करने का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अब एक इंडस्ट्री और है, उसे कहा गया था कि आपको 50 यूनिट करना है, उन्होंने 60 यूनिट कर दिया, ठीक है। अब उनके पास एक ऑप्शन ये है कि वो सपोज करिए इंडस्ट्री ए है जिन्होंने ज्यादा किया है और एनर्जी बी है, इनके पास 10 यूनिट का सर्टिफिकेट है, तो ये अपने 10 यूनिट के सर्टिफिकेट को बेच सकते हैं इस इंडस्ट्री को। अगर कोई इंडस्ट्री अपना टारगेट अचीव नहीं करती है, या तो आप एनर्जी कम यूज करिए या फिर आप सर्टिफिकेट खरीदिए जिसने बचाया है। अगर आप दोनों नहीं करते तो फिर पनिश किया जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ पावर का ये एक इनिशिएटिव है, मार्केट बेस्ड कंप्लायंस मैकेनिज्म है ताकि हम एनर्जी बचा सकें। फ्लैगशिप प्रोग्राम है ब्यूरो ऑफ एनर्जी इफिशियंसी का, जो national mission for enhanced energy efficiency के अंडर में रन कर रहा है।
ये कॉस्ट इफेक्टिवनेस बढ़ाता है सर्टिफिकेशन के माध्यम से। एनर्जी ऑडिट किया जाता है, बेसलाइन डेटा कलेक्ट करते हैं कि आप अभी कितनी एनर्जी इस्तेमाल कर रहे हैं, आपकी इफिशियंसी कितनी है, उसी बेसिस पे हर इंडस्ट्री को अलग-अलग टारगेट दिए जाते हैं। अगर किसी ने टारगेट से कम एनर्जी को वेस्ट किया या यूज किया तो उसे मिलेगा सर्टिफिकेट, वो उसे बेच सकता है। और अगर किसी ने ज्यादा यूज किया है तो वो उसे खरीदेगा। दोनों नहीं कर पाए तो फाइनेंशियल पेनल्टी लगाई जाएगी एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट ऑफ 2001 के तहत। यहां पर देखिए अभी जो डेटा निकल के आया है वो ये है कि हमने 14 million ton of oil equivalent MTOE energy को बचाया है। मतलब जितना 14 मिलियन टन ऑयल एनर्जी निकालता हमने उतना बचा लिया, और इससे हमने 66 मिलियन टन CO2 के एमिशन को भी रोका है, जो कि काफी बढ़िया बात है। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी की बात करते हैं। ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है, 1 मार्च 2002 को बनाई गई थी एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट 2001 के तहत। ये स्ट्रेटजीज और पॉलिसीज बनाते हैं, मार्केट प्रिंसिपल और सेल्फ रेगुलेशन को आधार बनाकर ये एनर्जी को एफिशिएंट बनाने की कोशिश करते हैं। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है कि इंडिया को एनर्जी इंटेंसिटी वाली जो Economy है उसकी एनर्जी इंटेंसिटी को रिड्यूस करना है, और इसके लिए जो भी फ्रेमवर्क है एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट ऑफ 2001 के, उसका इस्तेमाल ये बॉडी करती है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सुनील सेठी कमेटी के बारे में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी इस कमेटी को गठित किया है नेशनल हैंडलूम डे पर। ऑब्जेक्टिव ये है कि हमें आने वाले 3 सालों में जो इंडिया में हैंडलूम प्रोडक्शन है उसे डबल करना है और अपने एक्सपोर्ट को बेहतर करना है। श्री सुनील सेठी जी चेयरमैन है fashion design council of India के। इनका काम होगा कि ये फ्रेमवर्क सजेस्ट करें कि हम हैंडलूम सेक्टर में प्रोडक्शन को डबल कैसे करेंगे और तरीके बताएं कि हम एक्सपोर्टर्स को कैसे इन्वॉल्व करेंगे और कैसे इसे बेहतर कर पाएंगे।
इसके बाद न्यूज़ में एक आर्टिकल रहा कि इंडिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट जो एनटीपीसी का था वो भी आंध्र प्रदेश में लॉन्च किया गया। तो अब एनटीपीसी किस चीज़ में कार्यरत होती है? नाम से भाई क्लियर है, थर्मल पावर की कंपनी है। अब ये क्या ला रही है? सोलर पावर प्लांट प्रोजेक्ट ला रही है, कहाँ? आंध्र प्रदेश में। तो ये क्यों ला रही है भाई? थर्मल पावर की कंपनी क्यों क्यों ऐसा ला रही है? हमारे ऑप्शन अक्सर ऐसे गलत हो जाएंगे, हम सोचेंगे एनटीपीसी थर्मल पावर का काम करती है, तो नहीं, एनटीपीसी नहीं, सबसे बड़ा जो फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट है आंध्र प्रदेश में फोटोवोल्टिक, वो लॉन्च किया है। ये 25 मेगावाट की बिजली बनाएगा। एक जो रिजर्वेयर है सीमाद्री में, वहां पर सीमाद्री विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में पड़ता है। खास बात ये, ये जो स्कीम है वो लॉन्च की गई है अंडर फ्लेक्सिबाइजेशन स्कीम। तो फ्लेक्सिबिलिटी मतलब क्या होता है, आप किधर भी शिफ्ट कर सकते हैं। तो ये स्कीम थी गवर्नमेंट की जिसके अंतर्गत ये ऑप्शन दिया गया था कंपनीज को कि जो थर्मल पावर प्लांट के एरिया में भी काम कर रही हैं वो चाहें तो कुछ पावर का उत्सर्जन उन एरिया से कर सकती हैं जो कि थर्मल ना हो, रिन्यूएबल से कर सकती हैं। और ये प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट 1 लाख सोलर पीवी पैनल्स लगाएगा जो उस रिजर्वेयर के ऊपर तैरेंगे और वहां से फिर बिजली जनरेट करेंगे। तो ये almost 1.364 million litres of water per annum बचाएगा, क्योंकि थर्मल पावर प्लांट्स में बहुत ज़्यादा पानी का भी इस्तेमाल होता है और ऑब्वियसली कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन बहुत ज़्यादा होता है।
ये हो गया इसके बाद। तो जो फ्लेक्सिबाइजेशन स्कीम थी इसके बारे में आपको पहले बता ही चुका हूं कि 2018 में लॉन्च हुई। तो पावर जनरेशन के लिए कंपनीज स्विच कर सकती हैं from non renewables to renewables अगर वो चाहती हैं तो, कहीं और जहां पर नई लोकेशन उसके अलावा भी कुछ चीजों का इस्तेमाल इसमें गवर्नमेंट नेशनल लेवल पर भी कर सकती है। Then G sec acquisition programme 2.0 launch किया गया, यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम 2.0। इसके तहत जो आरबीआई है वो क्या करती है, वो गवर्नमेंट बॉन्ड्स को बेचती है और खरीदती है। तो भाई इससे फर्क क्या पड़ेगा? Let's say Indian economy में अभी लोगों के पास बहुत सारा पैसा है, let's say 1 lakh crore लोगों के पास घूम रहे हैं, और क्योंकि मार्केट में Economy में पैसा ज्यादा होता है तो चीजें उतनी ही है, तो बहुत सारा पैसा है चीजें कम है, तो लोग ज्यादा पैसा देने को तैयार हो जाएंगे, तो होगा क्या, इन्फ्लेशन हो जाएगा, मतलब महंगाई होगी। तो अगर किसी Economy में लिक्विडिटी ज्यादा होती है, मतलब मुद्रा ज्यादा होती है, करेंसी ज्यादा होती है, तो वहां पर इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, महंगाई बढ़ जाती है। तो अगर आप Economy से पैसे निकाल लें तो वहां पर अब क्या होगा, मार्केट में पैसे कम है और चीजें तो उतनी ही है, तो अब महंगाई कम हो जाएगी क्योंकि इन्फ्लेशन कम होगा, मार्केट से पैसा निकला है, आपने स्क्वीज आउट कर दिया मनी, राइट। और गवर्नमेंट क्या करती है फिर बाद में जब मार्केट में उन्हें लगता है कि नहीं पैसे अब आने चाहिए, लोगों के पास पैसे कम है, डिफ्लेशन आ गया, तो मार्केट में पैसा बढ़ाने के लिए आप फिर मार्केट में पैसा ले आते हैं। तो वो लाएंगे कैसे, अपने गवर्नमेंट बॉन्ड जो आपने पहले बेचे होते हैं, लोगों ने आपको पैसे दिए 1 लाख करोड़ और आपका बॉन्ड खरीद लिया प्राइवेट कंपनी ने या बैंक्स ने गवर्नमेंट का। अब गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं भाई चलो अब हमारे बॉन्ड हम वाप, वापस दे रहे हैं आपको, और आपको जो इंटरेस्ट है जो पैसे वापस मिल जाएंगे। तो मार्केट में फिर वो 1 लाख करोड़ प्लस इंटरेस्ट रेट वापस आ गया, तो मार्केट में ढेर सारा पैसा आ गया, तो अब वहां पे डिमांड और जनरेट हो जाएगी और जो डिफ्लेशन की स्थिति थी वो बदल जाएगी। ये आमतौर पे काम ऐसे करता है इन्फ्लेशन डिफ्लेशन, जिसके लिए गवर्नमेंट इस तरह का इस्तेमाल करती है। मार्केट में पैसा ज्यादा है तो आपने पैसा खींच लिया, कम है तो पैसा डाल दिया। तो आरबीआई की स्कीम थी which is एक ऑपरेशन ट्विस्ट पहले लॉन्च हुई थी। ऑपरेशन ट्विस्ट के अंतर्गत भी गवर्नमेंट 10,000 करोड़ के बॉन्ड्स शॉर्ट टर्म में खरीद लेती थी और लॉन्ग टर्म में बेच देती थी। मतलब अभी आप खरीद लो, बाद में हम बेच देंगे, तो पैसा मैनेज हो जाता था। ये सब होता है जिस प्रोग्राम के अंतर्गत, उसे कहते हैं ओएमओ यानी ओपन मार्केट ऑपरेशंस। तो जीसेक एक्विजिशन प्रोग्राम याद रखिए, मैंने तीन टर्म यूज किए, ऑपरेशन ट्विस्ट जो आरबीआई पहले लॉन्च कर चुकी है, ये है GSEC which is GSEC which is GSEC acquisition programme, government security acquisition programme, जिसमें गवर्नमेंट ने कहा है कि हम मार्केट को देखे बिना कि जो स्थिति है उससे मतलब नहीं है, हम अनकंडीशनल और एक स्ट्रक्चर्ड ओपन मार्केट ऑपरेशन करेंगे कि भाई ये तारीख को बॉन्ड्स आ रहे हैं, ये तारीख को बॉन्ड्स जा रहे हैं, मतलब इतने को बेचा जाएगा, इतने को खरीदा जाएगा, पहले एक स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम दिया जाएगा। तो इससे होगा ये कि आरबीआई पहले कमिट करेगी कब वो जीसेक्स को या तो खरीदेगी या बेचेगी, उसको पहले अनाउंस करेगी, मार्केट सेंटिमेंट को ध्यान में रखे बिना। नॉर्मली मार्केट सेंटिमेंट्स को देखा जाता है, इक्विटी मार्केट कैसे काम कर रहा है, बॉन्ड्स के रेट क्या चल रहे हैं, तो लोगों को क्लैरिटी नहीं होती कि आरबीआई क्या कब करेगी। तो उसके तहत इस स्कीम के अंतर्गत कहा है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का खरीदना या बेचना एक प्रॉपर सिक्योरिटी सेटअप के थ्रू होगा, उसके थ्रू डेटा प्रोवाइड किया जाएगा ऑर्डरली फैशन में, ताकि यील्ड कर्व जो है, जो बॉन्ड की रेट है, जो बॉन्ड यील्ड मतलब होता है कितने आपकी कमाई हो रही है एक बॉन्ड में इन्वेस्ट करने के बाद, उसमें स्टेबिलिटी लाने के लिए आरबीआई ने ऐसे कहा है कि वो करेगी। तो इससे होगा क्या, ये जो जीसेप स्कीम है, ये कोशिश क्यों आखिर जीसेप स्कीम लॉन्च की गई, पहली बात तो ये, ये इसलिए लॉन्च की गई ताकि जो गवर्नमेंट की बोरोइंग का कॉस्ट है, जो उधार गवर्नमेंट ले रही है, उसमें थोड़ी कमी आ जाए इसकी वजह से, और यील्ड बॉन्ड पे थोड़ी कमी आए। यील्ड बॉन्ड मतलब जैसे मैं बता चुका हूँ पहले, जो आप परसेंटेज रेट ऑफ रिटर्न मिलता है आपको किसी सिक्योरिटी के ऊपर में, उसे कहते हैं यील्ड रेट। अगर आप सौ रुपए का बॉन्ड खरीद रहे हैं तो कितना आपको रिटर्न मिल रहा है, which is your yield return. तो इसमें कई चीजें काम करती है, मार्केट में क्या रेट है, इंटरेस्ट मार्केट क्या है, उन सबको ध्यान में रखती है। तो इसको हटाने के लिए गवर्नमेंट ने जीसेक प्रोग्राम लॉन्च किया गया, जिसके तहत वो एक टाइम फ्रेम देंगे और कमिट करेंगे उस टाइम फ्रेम, ये इसी टाइम में या तो जो सिक्योरिटीज उनके साथ डीलिंग की जाएगी, इतनी सी बात है। इसके बाद बात आती है ओपन मार्केट ऑपरेशंस। ये एक ऐसा टर्म है जो यूज किया गया है अभी इससे पहले। ओपन मार्केट ऑपरेशन मतलब होता है कैसे गवर्नमेंट या आरबीआई मॉनेटरी टूल्स का इस्तेमाल करके मार्केट में मनी सप्लाई घटाती या बढ़ाती है, जो पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं। जब उनको बढ़ाना होता है, ठीक है, तो वो क्या करेगी, बॉन्ड्स को खरीद लेगी, वापस ले लेगी, बॉन्ड्स ले लिए, पैसे दे दिए, तो मार्केट में पैसा आ गया। और जब मार्केट पैसा मनी सप्लाई घटाना होगा तो बॉन्ड सेल कर देगी। बॉन्ड सेल करेगी, अगर एक हजार करोड़ का बॉन्ड सेल किया गया तो कोई बॉन्ड खरीदेगा, तो जो बॉन्ड खरीदेगा वो उसके लिए पैसे देगा, तो पैसे आ गए आरबीआई के पास, बॉन्ड चला गया उस व्यक्ति के पास, तो मार्केट से पैसे घट गए, राइट। तो एक साइक्लिक प्रोसेस है, इसे कहते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन। इसके अलावा गवर्नमेंट क्या करती है, रेपो रेट बढ़ाती है, रिवर्स रेपो रेट बढ़ाती है। ये हम पहले ही बैंकिंग सेक्टर्स के अपने टॉपिक्स में पढ़ चुके हैं, right, which is about open market operations. तो आरबीआई ओपन मार्केट ऑपरेशन करती है, लेकिन डायरेक्टली वो पब्लिक के साथ डील नहीं करती, वो डील करती है बैंक्स के थ्रू, याद रखिए, राइट। और इसके अलावा जो मैंने बताया सीआरआर हो गए, एसएलआर हो गया, repo rate, reverse repo rate, ये और एग्जांपल्स इसके थ्रू मार्केट में पैसा घटाया बढ़ाया जा सकता है। बैंकों से क्यों डील कर रही है भाई, क्योंकि अंततः बैंक ही आपको पैसे दे रहे हैं, लोन दे रहे हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट होता है। अब देखते हैं कि एक क्वेश्चन जो पहले आया था with reference to Indian economy, इनमें से कौन से चीजें कंपोनेंट्स है मॉनेटरी पॉलिसी का, bank rate, OMO, public debt, public revenue, बताइए मुझे। One and two, one, one two three, two three four, one three four. इसका सही आंसर है C, which is one and two, यानी bank rate on open market operation. Public debt, public revenue monetary policy के अंतर्गत नहीं आता।
अगला आर्टिकल बात करता है उभरते सितारे फंड के बारे में। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने 250 करोड़ का एक नया अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड लॉन्च किया है ताकि जो एमएसएमईज है उनका एक्सपोर्ट बढ़ा सके। सबसे पहली बात कि जो ये फंड होगा ये दो तरह से काम करेगा। नॉर्मली फंडिंग क्या होती है, आप किसी को लोन प्रोवाइड करते हैं यानी डेट प्रोवाइड करते हैं। दूसरे तरह का होता है कि आप इक्विटी प्रोवाइड करते हैं, मतलब उसमें हिस्सेदारी खरीदते हैं, उसके शेयर्स खरीदते हैं। ये जो अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड है 250 करोड़ का, ये डेट और इक्विटी दोनों में इन्वेस्ट करेगा।
ठीक है, और इसलिए इसको कहते हैं कि अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड है। अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड की खास बात ये होती है कि ये जो नॉर्मल फंडिंग होती है, या तो आप उधार दे दें या शेयर्स खरीद लें या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दें, उससे अलग किस्म का एक फंड होता है जहाँ पे हेज फंड्स, प्राइवेट इन्वेस्टर्स ये सब मिल के आते हैं। तो इसकी खास बात यह है, इसका कैटेगराइजेशन काफी अलग है बाकी फंड्स के मुकाबले। नॉर्मली जो भी म्यूचुअल फंड्स होते हैं वो सेबी के अंतर्गत आते हैं, लेकिन एआईएफ जो अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड है वो सेबी के म्यूचुअल फंड रेगुलेशन के अंतर्गत नहीं आते। हालांकि उनको रजिस्टर सेबी से करना ही पड़ता है, लेकिन उनकी जो रेगुलेशन है वो अलग है। म्यूचुअल फंड का काफी स्ट्रिंजेंट एक रेगुलेटरी फीचर है कि आपको कहाँ पे कैसे इन्वेस्ट करना है, वो सब ज़्यादा ज़्यादा मुश्किल होता है कंपेयर टू एआईएफ। तो गवर्नमेंट एक एआईएफ फंड लाई है उभरते सितारे फॉर एमएसएमईज का एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए, जिसको जो फंड सेटअप कर रहा है उसको मैनेज कर रहे हैं एग्जिम बैंक और सिडबी। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? एक्सपोर्ट बढ़ावा देना। कैसे करेंगे वो? तो जो नॉर्मली सिर्फ इन्वेस्टमेंट प्रोवाइड करने का काम नहीं है, इसके अलावा जो एडवाइजरी काम हो सकते हैं ताकि कैसे वो और एफिशिएंट हो पाए, जो इलाके वो और टैप कर सकते हैं जहाँ पे गवर्नमेंट की एक्सपर्टीज है या किसी और डिपार्टमेंट की एक्सपर्टीज है, उनमें भी इनको मदद की जाएगी। और इसलिए इनके लिए एक अलग तरह का फंड क्रिएट किया गया है जिसमें कि बोथ फाइनेंशियल और एडवाइजरी सपोर्ट दिया जा रहा है। इसके अलावा इनको एक ग्रीन शू ऑप्शन भी दिया जाएगा 250 करोड़ का। तो ग्रीन शू ऑप्शन मतलब होता है कि अगर कोई कंपनी आईपीओ अलॉट करती है, आईपीओ मतलब बाजार में अपने शेयर्स लेके आती है, इनिशियल पब्लिक ऑफर करती है, तो नॉर्मली लोग आते हैं और आप अगर आप चाहें तो कोई कंपनी शेयर ला रही है तो आप उसके शेयर खरीद सकते हैं आईपीओ अलॉट होने के बाद। पहली बार कोई कंपनी मार्केट में आती है। ग्रीन शू ऑप्शन एक ऐसा ऑप्शन है जहां ओवर अलॉटमेंट का ऑप्शन भी प्रोवाइड किया जाता है। इसका मतलब कि एक एग्रीमेंट बनाया जाता है कि इन्वेस्टर्स चाहें तो और शेयर्स बेच सकते हैं अगर डिमांड ज्यादा है। मतलब अगर उम्मीद थी कि भाई हमारी इतनी डिमांड होगी शेयर्स की, उससे ज़्यादा डिमांड आ जाए तो हम और शेयर बेच सकें। तो इसका मतलब है उस कंपनी के पास कैपेसिटी है और शेयर रिलीज करने की, तो वो कैपेसिटी की गारंटी कौन देगा? तो ये गारंटी का ऑप्शन यहाँ इस बार हॉर्सशू ऑप्शन के थ्रू दिया जा रहा है जो गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी एमएसएमईज को 250 करोड़ की। इसके अलावा हॉर्सशू ऑप्शन एक और होता है जहां पे अगर उन्हें लगे कि उसके प्राइस, स्टॉक्स का प्राइस बहुत कम है, जो मार्केट में शेयर्स के प्राइस बहुत कम हो गए हैं, तो वो बाय बैक कर सकते हैं मार्केट से, वो भी एक शेयर ग्रीन शू ऑप्शन होता है। लेकिन यहाँ हम ओवर अलॉटमेंट की बात कर रहे हैं। तो हमने देखा क्या है उभरते सितारे फंड, एक अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड क्या करता है। अब इसके बाद जो अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड है वो क्या चीज करता है। जैसे मैंने पहले बताया, एक पूल्ड इन्वेस्टमेंट फंड है जहां अलग अलग तरह के इन्वेस्टमेंट को आप साथ लाते हैं और फिर इन्वेस्ट करते हैं। हेज फंड हो गए, प्राइवेट इक्विटी हो गई, वेंचर कैपिटल हो गए, वो सब फंड एकत्रित करेंगे और फिर इसको इन्वेस्ट करेंगे। तो इनको भी रजिस्टर करना है किसके साथ, सेबी के साथ। अगला एक जो टॉपिक न्यूज में काफी दिनों से है चर्चा में, वो है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन जो गवर्नमेंट ने अनाउंस करा है। ये असल में एक ऐसा पाइपलाइन इशू का, का अनाउंसमेंट है जिसके तहत गवर्नमेंट कह रही है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स हैं गवर्नमेंट के, वो अगले 4 से 5 सालों के अंतर्गत उसको मोनेटाइज करेगी। मोनेटाइज करना मतलब ये नहीं कि पूरी तरह बेच दिया जाएगा, मालिकाना हक प्राइवेट कंपनीज को दे दिया जाएगा, ऐसा नहीं है।
नीति आयोग ने जो इंफ्रास्ट्रक्चर लाइन मिनिस्ट्रीज है इनके साथ मिलकर ये प्लान बनाया था कि जो कुछ ऐसी इलाके हैं जहां पर अभी गवर्नमेंट ठीक से ऑपरेट नहीं कर पा रही, कुछ रेलवे स्टेशन है जहां और ज़्यादा चांसेस हैं लोगों को बढ़ावा देने के, और ज़्यादा सर्विसेज प्रोवाइड की जा सकती हैं, रोड से जहां और ट्रैफिक इंप्रूव किया जा सकता है, और ज़्यादा तरीकों से इन्वेस्टमेंट्स बढ़ाई जा सकती हैं, कमाई बढ़ाई जा सकती है, वो नहीं हो पा रही है। तो जो इंस्टीट्यूशनल लॉन्ग टर्म कैपिटल हमें मिल सकते हैं अगर हम पब्लिक इन्वेस्टमेंट को और ज़्यादा लेवरेज करें, उसके ऊपर फोकस करने की बात है। तो इसके तहत एक प्राइवेट पार्टीज के साथ मिलकर एक ऐसा सेटअप तैयार किया जाएगा जिसके तहत जो इंडिया के टॉप थ्री सेक्टर्स हैं, रेलवेज, एयरपोर्ट, कोल माइनिंग, इनको मिला के रोड्स, पावर और गैस पाइपलाइंस को भी इंक्लूड करके एक ऐसा सेटअप बनाया जाए जहां देखा जाए किस एरिया में ज़्यादा चांसेस हैं और ज़्यादा फंड एकत्रित करने के, कैसे प्राइवेट फर्म्स इन्वेस्ट कर सकते हैं और कैसे वो रिटर्न्स ले सकते हैं। तो इसके तहत होगा क्या, प्राइवेट कंपनी आएगी, वो एक इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट में इन्वेस्ट करेगी और उसके थ्रू एक पॉइंट के बाद वो गवर्नमेंट को से वो हैंडल करने का काम ले लेगी कि भाई अब उनके अंतर्गत आ गया है रेलवे स्टेशन या फिर ये रोड, वो उसको मैनेज करेंगे कैसे इससे और ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट किया जा सके। और ओनरशिप जो है वो गवर्नमेंट के पास ही रहेगी, पर तत्कालिक वो है जो उसकी हैंडलिंग है वो सौंप दी जाएगी उस इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट को जो कि प्राइवेट फर्म के इन्वेस्टमेंट से बनी है। और जब उसका यूटिलाइजेशन पूरा हो जाएगा, मोनेटाइजेशन पूरी हो जाएगी, तब वो वापस गवर्नमेंट को दे दिया जाएगा। खास बात यहाँ कि यहाँ पे ब्राउन फील्ड एसेट्स में ये किया जाएगा, यानी जो ऑलरेडी रनिंग है उनकी बात की गई है, जहां पर ग्रीन फील्ड की बात नहीं हो रही। ग्रीन फील्ड जीरो से स्टार्ट होने वाले एसेट्स को कहते हैं, ब्राउन फील्ड जो ऑलरेडी रनिंग है उसको कहते हैं। तो उन एरिया को मोनेटाइज करने के लिए किया गया है। इसके अंदर लिमिटेड पीरियड ट्रांसफर होगा परफॉर्मिंग एसेट्स का, जो कि आइडल पड़े हुए हैं, खाली पड़े हुए हैं, जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, उनकी परफॉर्मेंस बढ़ाने की बात की गई है। उस पर इन्वेस्टमेंट कहाँ से बढ़ाया जा सके वो प्राइवेट फर्म्स, इन्वेस्टर्स कोशिश करेंगे करने की, उसके बाद वो गवर्नमेंट को उसका मालिकाना हक या वो पूरा एसेट वापस कर देंगे। तो ये फंड है जिसके तहत छह ट्रिलियन रुपीस का इंडिया का वैल्यूएशन होगा, मोनेटाइजेशन होगा इस प्लान का। तो ये इसका ब्रेकआउट है 2022 में 0.88 ट्रिलियन, फिर 1.62 ट्रिलियन, 1.79 ट्रिलियन और 1.67 ट्रिलियन, जो तीन टॉप सेक्टर्स हैं, roads, railways and powers, then other we have gas lines, warehousing और बाकी जो हमारे सीपीएसईज हैं वो सारे।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल समृद्धि स्कीम के बारे में है। Ministry of electronics and information tech यानी कि मैती ने समृद्धि स्कीम लॉन्च किया है। फुल फॉर्म है startup accelerator of MeitY for product innovation development and growth. Objective ये है कि ऐसे स्टार्टअप जो सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट डेवलप करते हैं उन्हें असिस्ट किया जाए, मदद की जाए, ताकि उनके प्रोडक्ट और बढ़िया हों और उन्हें इन्वेस्टमेंट मिल सके, उनका बिजनेस बढ़े। तो समझ में आ गया, समृद्धि स्कीम जो स्कीम है ऐसे स्टार्टअप के लिए है जो सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट वगैरह डेवलप कर रहे हैं, उन्हें मदद दी जाएगी इसके जरिए।
इंप्लीमेंटेशन इसका मैती का जो स्टार्टअप हब है वो कर रहा है। फीचर ये है कि इसमें 300 स्टार्टअप को एक्सेलरेट करेंगे हम, उन्हें कस्टमर कनेक्ट देंगे, कस्टमर्स के साथ जोड़ेंगे, इन्वेस्टर्स के साथ जोड़ेंगे और इंटरनेशनल पैट भी प्रोवाइड करवाएंगे। इसके अलावा कई सारे स्टार्टअप्स को 40 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट देने की भी बात की गई है अंडर दिस स्कीम. इसलिए देखा जाएगा कि उनका वर्तमान का स्तर क्या है, उनकी वैल्यूएशन क्या है, इसके आधार पर उन्हें दिया जाएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल काजिन 21 के बारे में है। इंडिया और कजाकिस्तान की ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज का पांचवां एडिशन है ये। 30 अगस्त से 11 सितंबर 2021 के बीच में प्रपोज्ड है। कजाकिस्तान की लोकेशन देखिए, सेंट्रल एशिया की एक कंट्री है, रशिया के साउथ में मिलेगी। यहां पर है चाइना, ये है किर्गिस्तान, ये है उज्बेकिस्तान और ये है तुर्कमेनिस्तान और ये है तजाकिस्तान, ये है कैस्पियन सी, ये है अरल सी, ये है लेक बलखाश। ठीक है, अब यहां पर देखिए इस एक्सरसाइज के बारे में अगर हम बात करें तो ये आयशा बीबी जो कजाकिस्तान में लोकेशन है वहां पर कंडक्ट किया जा रहा है। ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है। उद्देश्य यही है कि प्रोफेशनल एक्सचेंज हो, एक्सपीरियंसेस को हम शेयर करें, इंसर्जेंसी को काउंटर कर सकें। ये एक्सरसाइज एक साल इंडिया में तो एक साल कजाकिस्तान में होती है। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम के बारे में है। ये स्कीम नई नहीं है लेकिन बार बार न्यूज में आती रहती है। अभी हाल ही में आरबीआई ने अनाउंस किया है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम 2021 और 22 के लिए, मतलब इन्हें खरीदा जा सकेगा अगस्त 30 से सितंबर 3 2021 के बीच में। ये स्कीम 2015 में आई थी। देखिए इंडिया में लोग सोना खरीदने के बड़े शौकीन होते हैं, लेकिन जितना सोना लोग यहाँ खरीदते हैं, जितनी खपत है, उतना सोना इंडिया में मिलता नहीं है, तो हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। इंपोर्ट के कई तरीके के लॉस होते हैं। हमारा जो फॉरेक्स है वो दूसरे देशों में जाता है। ऐसी कंडीशन में कुछ प्लान बनाया गया कि लोग फिजिकल गोल्ड खरीदने के बजाय कोई एक पीस ऑफ पेपर खरीद लें जिसकी वैल्यू उतनी ही हो जितनी कि सोने की होती है। सोने की कीमतें जैसे घटती बढ़ती हैं वैसे ही उस पीस ऑफ पेपर की वैल्यू घटे और बढ़े। इसके अलावा अगर सोने को लेकर घर में रख लिया जाए तो उस पर कोई ब्याज नहीं मिलता, लेकिन इस पीस ऑफ पेपर पर ब्याज भी दिया जाएगा। डिसएडवांटेज सिर्फ इतना होता है कि लोग सोने को ज्वेलरी के फॉर्म में लेते हैं जिसको वेरियस ओकेशंस पे पहना जा सकता है। अब आप गले में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड टांग के तो कहीं नहीं जा सकते ना किसी ओकेशन पे, किसी फंक्शन में। लेकिन उसके अलावा इसके कई सारे फायदे हो सकते हैं अगर कोई व्यक्ति इन्वेस्टमेंट के पर्पज से सोना खरीद रहा है तो। अब यहां पर देखिए उनसे कहा जाता है कि आप फिजिकल फॉर्म में सोना ना खरीद के ये बॉन्ड खरीद लीजिए जिस पर सॉवरेन बैकिंग होगी, मतलब सरकार इसके पीछे आपको गारंटी देती है। कोई भी व्यक्ति जो है, जो इंडिया का रेसिडेंट है या कोई एंटिटी है, वो इस बॉन्ड को खरीद सकते हैं। उसमें इंडिविजुअल्स आ जाएंगे, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिलीज आ जाएंगी, ट्रस्ट, यूनिवर्सिटीज और चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस भी आ जाएंगे।
जो गोल्ड बॉन्ड है वो एक ग्राम से लेकर, मतलब जैसे सोने का एक ग्राम होता है उसी एक ग्राम वैल्यू का आप बॉन्ड भी खरीद सकते हैं। आठ साल भी में ये मेच्योर हो जाएगा और उसके मल्टीपल्स में खरीदा जा सकता है एक ग्राम के। पांच साल के बाद आप किसी भी समय इसे बेचकर अपना पैसा रिकवर कर सकते हैं, मतलब एग्जिट ऑप्शन होता है। एक ग्राम गोल्ड मिनिमम खरीदना होगा अगर कोई बॉन्ड खरीदना चाहता है इक्विवेलेंट वैल्यू का। चार केजी मैक्सिमम एक इंडिविजुअल के लिए होगा। चार केजी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के लिए भी एक कैप लगा दिया गया है और कोई ट्रस्ट 20 केजी वैल्यू तक का ये गोल्ड बॉन्ड खरीद सकता है। इंटरेस्ट रेट देखिए 2.5% पर एनम दिया जाएगा और जो भी इंटरेस्ट मिलेगा उस पर 1961 का जो इनकम टैक्स एक्ट है, जो भी ब्याज बनता है वो जो टैक्स बनता है उसे देना पड़ेगा। अगर किसी व्यक्ति को लोन लेना है तो आप सोना देकर लोन ले सकते हैं। सिमिलरली उसकी जगह पे आप ये बॉन्ड्स देकर भी कोलैटरल की तरह लोन ले सकते हैं। और जो लोन टू वैल्यू रेशियो होता है, लाइक अगर आपके पास एक लाख की वैल्यू का गोल्ड है तो आपको लोन सत्तर हजार या अस्सी हजार ही मिलता है। That is loan to value ratio. तो लोन टू वैल्यू रेशियो के जो भी प्रावधान आरबीआई के द्वारा फिजिकल गोल्ड के लिए जारी किए जाते हैं, बिल्कुल वही प्रावधान सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड के लिए भी एप्लीकेबल होंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल भारत सीरीज के बारे में है। Ministry of road transport and highways ने नया रजिस्ट्रेशन मार्क इंट्रोड्यूस किया है। अब आपका अब आपको गाड़ियों पर बी एच लिखा हुआ भी मिल जाएगा। लाइक अभी आपको दिल्ली की गाड़ी है तो डी एल, महाराष्ट्र की है तो एम एच और उत्तर प्रदेश की है तो यूपी लिखा मिल जाता है। लेकिन अब आपको वेरियस व्हीकल्स पर बी एच लिखा मिलेगा। देखिए मामला यह है कि इससे व्हीकल्स के सीमलेस ट्रांसफर में मदद मिलेगी। इसका क्या मतलब है? ये व्हीकल रजिस्ट्रेशन के में काफी ज्यादा मददगार साबित होगा। कैसे? देखिए कई सारे लोग सर्विस में होते हैं, जॉब में होते हैं, उन्हें एक स्टेट से दूसरे स्टेट ट्रांसफर होना पड़ता है। तो जब वो जाते हैं तो अपने साथ में अपनी व्हीकल भी लेके जाते हैं। ऐसा नहीं कि आपकी व्हीकल दिल्ली में रजिस्टर्ड है तो आप कहीं और लेके नहीं जा सकते, चला नहीं सकते, चला सकते हैं, लेके जा भी सकते हैं, लेकिन उसकी एक लिमिट है। मोटर व्हीकल एक्ट ऑफ 1988 का सेक्शन 47 है, ये कहता है अगर कोई गाड़ी एक राज्य में रजिस्टर्ड है, उसे दूसरे राज्य में ले जाया गया है, तो बिना रजिस्ट्रेशन चेंज किए उसे मैक्सिमम 12 महीनों तक वहां रखा जा सकता है। 12 महीनों के बाद आपको रजिस्ट्रेशन चेंज करना होगा। ये काफी कंबरसम प्रोसेस हो जाता है। मतलब आपको पहले तो जहां पर वो रजिस्टर्ड है वहां से एनओसी लेना पड़ेगा। आप एक बार में 15 सालों के लिए रोड टैक्स पे करते हैं। आपका जो भी रिमेनिंग रोड टैक्स है आप उसको रिफंड लेंगे उस राज्य में जहां पहले वो रजिस्टर्ड था, और उसके बाद जिस नए राज्य में आप रजिस्टर कर रहे होंगे वहां पर रोड टैक्स पे करेंगे। लंबा प्रोसेस हो जाता है, काफी ज्यादा परेशानी भी होती है। लेकिन अगर आपके पास बी एच इस रजिस्ट्रेशन मार्क की गाड़ी है तो आप किसी भी राज्य में लेकर जाइए, आपको वापस से दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना पड़ेगा।
अभी के लिए ये डिफेंस पर्सनल, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज, सेंट्रल स्टेट पीएसयूज के लिए एप्लीकेबल किया गया है। और ऐसे प्राइवेट सेक्टर कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशन के लिए के जो एम्प्लॉइज हैं वो भी बीएस सीरीज की गाड़ियां ले सकते हैं जिनके ऑफिसेस चार से ज्यादा राज्यों में हैं। अब आपको लॉजिक समझ में आ रहा होगा, अगर किसी प्राइवेट कंपनी के ऑफिस चार राज्यों से ज्यादा राज्यों में है या चार में है तो ऑब्वियस सी बात है कि एम्प्लॉय एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रांसफर होगा। और same defence personnel, central state government के एम्प्लॉइज के साथ भी होता है, वो एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रांसफर होते रहते हैं। इन that case अगर वो अपनी व्हीकल्स लेकर जाते हैं, उनके पास बीएच सीरीज की गाड़ी है तो उन्हें अपना रजिस्ट्रेशन चेंज नहीं करना पड़ेगा, उन्हें सहूलियत हो जाएगी। हो सकता है आने वाले समय में इसे बाकी लोगों के लिए भी ओपन कर दिया जाए। तो वही बात यहाँ पे लिखी गई है कि ऐसी जॉब में लोगों को अक्सर ट्रांसफर लेना पड़ता है तो दिक्कत होती है, अब नहीं होगी। रोड टैक्स कैसे पे करेंगे? पहले तो पंद्रह साल के लिए इकट्ठा पे कर देते थे। अगर आपने बीएच सीरीज की व्हीकल ली है तो आपको रोड टैक्स पंद्रह साल के लिए नहीं देना होगा, दो साल या दो के मल्टीपल में चार साल, छह साल, आठ साल के लिए देना होगा। चौदह साल तक जब आप अपना ये रोड टैक्स पे कर लेंगे तो उसके बाद फिर आपको हर साल अपना रोड टैक्स पे करना होगा। इसमें अगर आप ट्रांसफर करते हैं तो आपको नया रजिस्ट्रेशन नहीं लेना पड़ेगा, आराम हो जाएगा। तो आप समझ गए होंगे बीएस सीरीज की गाड़ियों के क्या फायदे होंगे।
हमारा अगला आर्टिकल है इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व्स के बारे में। रिसेंटली इंडिया के जो फॉरेक्स रिजर्व्स हैं वो सबसे ज़्यादा हो गए, 612 बिलियन डॉलर्स हो गया था इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व्स, जो कि फोर्थ लार्जेस्ट है अगर हम दूसरी कंट्रीज से कंपेयर करें जैसे चाइना, जापान और स्विट्जरलैंड से। अब इसके बारे में पता करेंगे कि आखिर फॉरेक्स रिजर्व्स एकदम से इतना ज़्यादा हुआ कैसा। इसके पहले ये समझिए कि ये फॉरेक्स रिजर्व होता क्या है। ये एक तरीके के एसेट्स हैं जो कि सेंट्रल बैंक किसी भी कंट्री का फॉरेन करेंसी के फॉर्म में रखता है अपने पास। अब वो एसेट्स क्या हो सकते हैं? गोल्ड रिजर्व्स हो सकते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट्स हो सकते हैं आईएमएफ के, ट्रेजरी बिल्स हो सकते हैं या बॉन्ड्स हो सकते हैं, या फिर कुछ करेंसीज हैं कुछ कंट्रीज की जैसे यूएस डॉलर है, euro, British pound, Japanese yen और चाइनीज युआन भी है। इन करेंसीज को भी आप फॉरेक्स के फॉर्म में रखते हैं। पर सबसे ज़्यादा पावरफुल है डॉलर, क्योंकि जो मेजर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस होते हैं, सेटलमेंट्स होती हैं, वो डॉलर में होती हैं। इंडिया में ये जो काम है फॉरेक्स रिजर्व्स रखने का, ये आरबीआई के अंडर आता है। और वो क्यों आता है? आरबीआई को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है RBI bank of India act 1934 के तहत, reserve bank of India act. उसके अलावा फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के तहत भी आरबीआई को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है फॉरेक्स रिजर्व्स को मैनेज करने की। कुछ महत्वपूर्ण रीजंस की बात करें जिसकी वजह से सडनली हमारा जो फॉरेक्स रिजर्व है वो 612 बिलियन डॉलर्स तक पहुंच गया। सबसे पहली बात करी जा रही है कि जो कैपिटल फ्लो है एफडीआई के फॉर्म में, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में या फिर फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में, वो बढ़ गया। साथ में जो स्टार्टअप्स हैं वो भी ग्रो कर रहे हैं, नंबर ऑफ स्टार्टअप्स ग्रो कर रहे हैं, कॉर्पोरेट टैक्स में इंक्रीमेंट की वजह से और हायर रिटर्न्स की वजह से हमारा जो फॉरेक्स है वो बढ़ गया है। इसके साथ में और भी कुछ कारण है, जैसे आप देखेंगे जो कैपिटल आउटफ्लो है वो कम हो गया। इसका मेन कारण तो है कोविड नाइन्टीन, जिसकी वजह से जो कंजम्पशन है वो कम हो गया है।
फॉरेन ट्रैवल जो किया करते थे उनमें भी काफ़ी गिरावट आई है। इस बार जो इंडिया का बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो 87 बिलियन डॉलर्स के रिकॉर्ड सरप्लस पे आ गया है 2021 की बात करें तो। उसके अलावा रेमिटेंसेस जो आए वो भी काफ़ी ज़्यादा आए हैं, 80 बिलियन के आसपास रेमिटेंस आए हैं। जो भी डायस्पोरा है, भारत से बाहर जो भारतीय रहते हैं वो भारत में पैसे भेजते हैं, उनको आप रेमिटेंस कहते हैं, और वो भी 80 बिलियन डॉलर्स के आसपास रेमिटेंस आया है। उसके अलावा लिक्विड इंजेक्शन भी बहुत हुआ है। यूएस ने ही अपने लेवल पे देखें आप तो 2.3 ट्रिलियन डॉलर्स का जो सपोर्ट दिया गया है फेडरल रिजर्व्स को, हाउस होल्ड, फाइनेंशियल मार्केट्स और गवर्नमेंट्स को। इस तौर पे आप देखेंगे तो लिक्विड इंजेक्शन भी बहुत हुआ है, मासिव लिक्विडिटी इंजेक्शन हुआ है। इसके बाद अगला आर्टिकल है insolvency and bankruptcy code amendment bill 2021 के बारे में, जिसमें एक नया चैप्टर ऐड कर दिया गया है प्री पैक से संबंधित। अभी जो नया चैप्टर है ये उन कॉर्पोरेट पर्सन्स के लिए है जो कि माइक्रो, स्मॉल या मीडियम एंटरप्राइजेस से संबंधित है। सेंट्रल बैंक नोटिफाई कर रहा है कि जो मिनिमम थ्रेशोल्ड होगा डिफॉल्ट का, अब ये इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के बारे में आप बहुत पहले से पढ़ रहे हैं, 2016 से इसकी चर्चाएं चल रही है, तो मेरे हिसाब से इसकी जो पुराने अपडेट्स हैं वो आपको पता है कि अगर कोई कंपनी है वो डिफॉल्ट करती है, अपने जो लोन्स प्रॉपर पे नहीं कर पाती है, तो एक समय होगा डिफॉल्ट का, एक मियाद होगी, एक अमाउंट अगर वो डिफॉल्ट कर देते हैं तो उसके बाद उसको कंपनी को डिसॉल्व कर दिया जाएगा, ऑक्शन आउट कर दिया जाएगा। अभी जो pre package insolvency resolution process है इसमें medium, micro, small and medium enterprises के लिए लेके आया गया है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफाई कर दिया है कि जो डिफॉल्ट का अमाउंट है, जो मिनिमम थ्रेशोल्ड है P I P R R P के लिए, वो है 1 करोड़। तो पी I R P के लिए 1 करोड़ रुपए अगर आप डिफॉल्ट करते हैं तो वो मिनिमम थ्रेशोल्ड हो जाता है। अप्रैल 2021 की बात करें तो ये जो थ्रेशोल्ड अमाउंट है 10 लाख रखा गया था, अभी स्थिति बदल गई है तो उसको 1 करोड़ कर दिया गया है। अब इसमें काम ऐसे होने वाला है कि देखिए, एक तरफ जो कंपनी है उसके लिए आप कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन लगाते हैं, इसके अलावा प्री पैकेजेस जो होंगे तो दोनों काम एक साथ चलते जाएंगे, सी I R P और पी I R P दोनों का काम साइमल्टेनियसली चलता जाएगा और इससे जो भी कॉर्पोरेट डेट्स हैं उनको क्लियर करने में दिक्कत नहीं होगी। बात करें प्री पैकेज्ड इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन के बारे में तो इसमें क्या होता है, इस प्रोसेस में जो अरेंजमेंट होगा, एक तो लेने वाले आदमी को और देने वाले आदमी को जो कॉर्पोरेट डिस्ट्रेस में है, इसके अलावा जो उसके लेंडर्स हैं, उन दोनों के बीच में पहले ही सामंजस्य बैठा लिया जाएगा, एक अरेंजमेंट, एक एग्रीमेंट कर लिया जाएगा बिफोर अप्रोचिंग एनसीएलटी, जिसका मतलब है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के पास जाने से पहले, बैंक्रप्सी की प्रोसीडिंग चालू कराने से पहले आप एक एग्रीमेंट पे आ जाएंगे, जिसको पैसे देने और जिसको लेने हैं वो एक एग्रीमेंट पे पहले आ जाएंगे। इसीलिए यहाँ पर प्री पैकेज्ड का नाम यूज किया है, प्री पैकेज्ड मतलब पहले से ही ये कर लिया जाएगा। अब जरा बात करें हम कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन और ये प्री पैक्ड इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन के बीच में क्या फर्क है। पहले तो हम देखते हैं जो कंट्रोल होगा फर्म का वो किसके पास आएगा। या जो प्री पैकेज्ड है इसमें कंट्रोल जो है वो डेटर के पास रहने वाला है, लेकिन कॉर्पोरेट वाले के केस में यहाँ पर रेजोल्यूशन प्रोफेशनल्स जो होते हैं उनके अंडर कंट्रोल आ जाएगा। डेडलाइन यहाँ पर 120 दिन की है, यहाँ पर 270 दिन की है।
जो रेजोल्यूशन होने वाला है उसमें आप देखिए जो कंपनी है ये डायरेक्ट अरेंजमेंट में आ जाती है, जो मैंने आपको पहले बताया कि पहले से ही अरेंजमेंट में आ जाएंगे। लेकिन यहाँ जो कॉर्पोरेट के केस में होता है, यहाँ पर बिडिंग शुरू हो जाती है, ऑक्शन होता है कंपनी का, उस बेसिस पे कंपनी को डिसॉल्व आउट किया जाता है। अगली खबर है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के बारे में, जी सेक कहते हैं इसको। अक्सर क्या होता है, इसमें बड़ा पैसा लगाया जाता है, बड़े अमाउंट पे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल आउट करा जाता था, लेकिन अब सेंट्रल बैंक ने आरबीआई रिटेल डायरेक्ट नाम से एक स्कीम निकाल दी है, जिससे कि छोटे अकाउंट होल्डर्स भी हैं वो भी इसमें अपना पैसा लगा पाएंगे और इसमें रुचि दिखाएंगे अपनी। अभी जो जी सेक है इसके बारे में जान लेते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के बारे में। ये सेंट्रल बैंक्स या फिर स्टेट गवर्नमेंट जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट्स या स्टेट गवर्नमेंट्स इनको इशू कर देती हैं। मान के चलिए गवर्नमेंट को एक हॉस्पिटल बनाना है जिसमें उनको सौ रुपये का खर्चा आने वाला है एग्जाम्पल के लिए, तो उस केस में क्या करेंगे, गवर्नमेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट वहाँ पर बॉन्ड्स निकाल देगी या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ निकाल देगी, जितना अमाउंट उनको ज़रूरत है उतने का। और सबसे बड़ी बात क्या है कि ये सेफ होता है इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट कभी फेल नहीं होती है, इस तरीके से माना जाता है। गवर्नमेंट्स हमेशा अपना पैसा वापस देती हैं, तो एक सेफ इन्वेस्टमेंट के तौर पे भी इसको देखा जाता है, इसलिए ज़्यादा लोग इसमें रुचि लेते हैं। और अब जब रिटेल इन्वेस्टर्स भी इसमें उतर पाएंगे आरबीआई रिटेल डायरेक्ट के तौर पे, तो ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद स्कीम होने वाली है। बात करें यहाँ पर जी सेक की, तो ये दो प्रकार के हैं। पहले तो शॉर्ट टर्म, एक लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म में एक साल से कम की मियाद होती है, मैच्योरिटी जो होती है वो एक साल से कम में होती है मैच्योरिटी पीरियड। और जो ट्रेजरी बिल्स होते हैं लॉन्ग टर्म, वो एक साल या एक साल से ज़्यादा की मियाद के होते हैं, मैच्योरिटी पीरियड के होते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो treasury bills as well as bonds दोनों इशू कर सकती है। स्टेट गवर्नमेंट जो है वो बॉन्ड्स या फिर डेटेड सिक्योरिटीज ही इशू करती है और उनको कहा जाता है स्टेट डेवलपमेंट लोन्स। मैंने आपको बताया कि जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है उसमें प्रैक्टिकली कोई रिस्क नहीं होती है, risk free gilt edged instruments इनको कहा जाता है पॉपुलरली। बात करें ये पूरा जो प्रोसेस है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का वो कैसे काम करता है, जो ऑपरेशनल मैकेनिज्म है उस पर थोड़ी सी लाइट डालें। पहली बात तो जो आरबीआई है वो गवर्नमेंट से कंसल्ट करेगा, उसके बाद एक हाफ ईयरली ऑक्शन कैलेंडर ये निकाल देते हैं जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन होती है, किस तरीके की अमाउंट ऑफ बोरोइंग, क्या टेन्योर रहेगा सिक्योरिटीज़ का, ये सारी चीज़ें, पीरियड्स क्या रहने वाले हैं ऑक्शन के, सारी चीज़ें उसमें होंगी। फिर उसके बाद गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को आप ऑक्शन के थ्रू ले सकते हैं, ऑक्शन आरबीआई करवाएगा। आरबीआई जो कराने वाला है ऑक्शन वो कराया जाएगा इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म से जिसका नाम है ई कुबेर। और ई कुबेर जो है वो एक सेंट्रल बैंकिंग सॉल्यूशन प्लेटफॉर्म है आरबीआई का, ये आपको याद रखना है, ये पूछा जा सकता है। कुछ ऐसे लोग होंगे जो ई कुबेर के मेंबर्स नहीं होंगे, तो वो क्या करेंगे, वो शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स के द्वारा ट्रेड कर सकते हैं, ये जो जी सेक है उसको खरीद सकते हैं। इसके बाद बात आती है कि अगर हमने एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद ली, बाद में उसको मैच्योरिटी पीरियड में हमें बेचना है, तो उसके लिए कौन हैंडल करता है, कौन सी बॉडी होती है, वो है आपकी क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया।
ये क्लियरिंग एजेंसी है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के लिए, ये सेंट्रल काउंटर पार्टी के तौर पे काम करती है। अगर आप गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को बेचने जाएंगे तो वो एज अ बायर काम करेगी और अगर आप खरीदने जाएंगे तो एज अ सेलर काम करने वाले हैं। तो ये इनका ट्रांजैक्शन का प्रोसीजर होता है। साथ में जो आरबीआई है वो समय समय पर जो भी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन होती है वो देती रहती है। सिक्योरिटीज़ मार्केट से संबंध में डेली, वीकली, मंथली या फिर एनुअल बेसिस पे जो भी जानकारी आपको मुहैया करनी है वो आरबीआई पब्लिश करती रहती है। अब बात आती है पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के बारे में, जो कि तीसरी बार करा जा रहा है, थर्ड एनुअल रिपोर्ट है। ये एनएसएसओ ने 2017 अप्रैल में शुरू किया था निकालना। पहली रिपोर्ट जो रिलीज की गई वो 2019 में की गई मई में, फिर हुई जून 2020 में और अब तीसरी रिपोर्ट इसकी आ गई है। इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले। इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है? सबसे पहले तो हमें पता चलता है वर्किंग पॉपुलेशन का क्या रेशियो है, कितने लोग एम्प्लॉयड हैं, कितने अनएम्प्लॉयड हैं, लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन रेट कितना है वो समझ में आता है, अनएम्प्लॉयमेंट का रेट समझ में आता है, साथ में जो करंट वीकली स्टेटस है जो हम निकालते हैं जनरली कि काम मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, कितना मिल रहा है, वो सारी चीज़ें भी हमें इससे पता चल जाती हैं। और भी चीज़ें हैं जो हम कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे रूरल और अर्बन एरियाज में क्या सिनेरियो है, यूजुअल स्टेटस जो होता है एम्प्लॉयमेंट या अनएम्प्लॉयमेंट का, वो इंडिकेटर्स भी हम इससे चेक कर सकते हैं। इसमें एक कैटेगरी है, जो कैटेगराइजेशन है उसमें एक कैटेगरी है सेल्फ एम्प्लॉयड की। अब सेल्फ एम्प्लॉयड भी किस तरीके से, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपना काम तो करते हैं लेकिन घर में महिलाओं की या फिर बच्चों की थोड़ी बहुत मदद ले लेते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो कैजुअल लेबर के तौर पे काम करते हैं, कुछ सैलरी या फिर रेगुलर वेजेस के तौर पे भी काम करते हैं, उनको भी सेल्फ एम्प्लॉयड में गिना जाता है। इस तरीके से अलग अलग लेवल्स पे लोगों को कैटेगराइज किया गया है, फैमिलीज को कैटेगराइज किया गया है। ज़रा कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स पे ध्यान दें। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन, अब ये निकाला जाता है किस तरीके से, कितने लोग जो हैं वो एम्प्लॉयड हैं, कितने लोग अनएम्प्लॉयड हैं, उन दोनों को आप जोड़ दीजिए, डिवाइड कर दीजिए टोटल पॉपुलेशन से, कुल जनसंख्या कितनी है और ऊपर क्या है, एक तरफ एम्प्लॉयड लोग और दूसरे अनएम्प्लॉयड, दोनों को जोड़ दिया, इंटू हंड्रेड करेंगे तो आपको लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट समझ में आ जाएगा। फिर वर्कर पॉपुलेशन रेशियो जानना है अगर आपको, तो number of employed persons upon total population into hundred करें तो उससे आपको वर्किंग पॉपुलेशन का रेशियो समझ में आ जाएगा। अगली बात आती है प्रोपोर्शन ऑफ अनएम्प्लॉयड की, कितने लोग अनएम्प्लॉयड हैं तो वही unemployed person upon total population. Unemployed rate अगर आपको निकालना है तो उसमें क्या होने वाला है, number of unemployed person upon total. अब टोटल क्या है, number of employed plus number of unemployed, इस तरीके से अनएम्प्लॉयड रेट भी आपको निकल जाता है। वर्कर्स पॉपुलेशन की अगर बात करें तो ये परसेंटेज में आप डिफाइन करते हैं कि एम्प्लॉयड पर्सन जो है पॉपुलेशन में वो कितने हैं, उससे आपको वर्कर पॉपुलेशन पता चल जाती है। तो ये सारे जो फॉर्मूलेज हैं इससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि किस तरीके से निकाला जाता है। अक्सर सवाल ऐसे आ जाते हैं, फॉर्मूलेज के बेसिस पे निकाल सकते हैं और पॉसिबिलिटी है ऐसे सवाल आ सकते हैं। फिर बात आती है एक्टिविटी स्टेटस की।
तो एक्टिविटी स्टेटस में अलग अलग स्टेटस हैं, जैसे यूजुअल स्टेटस है, इसमें आपका रेफरेंस पीरियड होगा 365 डेज का, कि 365 डेज में काम मिला या नहीं मिला, जो एक्टिविटीज़ हुई वो एक्टिविटी की या नहीं की। वीकली स्टेटस में देखा जाएगा सात दिन में काम कितना किया, कितने घंटे किया, उस तरीके से उसका सर्वे किया जाएगा। प्रिंसिपल एक्टिविटी स्टेटस होता है जिसमें आप 365 डेज को लेते हैं, मेजर क्राइटेरिया उसमें तीन सौ पैंसठ दिन का होता है। सब्सिडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का स्टेटस होता है जिसमें 30 दिन या 30 से ज़्यादा लिया जाता है और जिसमें रेफरेंस पीरियड जो है वो तीन सौ पैंसठ दिन का ही होता है और इस हिसाब से पूरा सर्वे होता है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.